एक मुख्य चीज बताइएगा जिसको लेकर आपको फख्र होता हो कि यार ये चीज हमारी सरकार ने जो की ये कोई नहीं कर पाया।
जितना काम समाजवादी पार्टी सरकार में हुआ वो रिकॉर्ड है।
कि सरकार में रोजगार मुकम्मल था पूरा पूर्ण रूप से।
हमारे जाने का क्राइटेरिया शिक्षा, स्वास्थ्य, दिल्ली मॉडल।
सवेरा तो फिर बहुत जल्दी रात भी आ जाएगी क्योंकि बहुत लेट कर दिया सवेरा होते होते। प्रभु
ये मुद्दे कोई नहीं उठा रहा क्योंकि सपा, बसपा और अन्य जो पार्टियां हैं ये सीबीआई के डर के मारे बिल्कुल बिल में घुस चुकी हैं अपने।
असली समाजवादी और नकली समाजवादी पर थोड़ा क्लियर करिए। कहती है कि आप छोटा दल है, कभी भी उनके साथ आए तो उनके दरवाजे खुले हैं। युवा कह रहे हैं बेरोजगारी चरम पर, गृहिणियां कह रही है कि सिलेंडर कैसे भरवाएं। एक युवा जो स्कूल पढ़ने जा रहा है वो कह रहा है कि गाड़ी में तेल कैसे डलवाएं। जनता खुश है, बेरोजगारी से खुश है, महंगाई से खुश है, त्राही त्राही जो कोरोना के वक्त हुई उससे जनता खुश है।
सरकारी जो हॉस्पिटल हैं ये सुधार है ओनली के नाम बदले जा रहे हैं उनके। अगर पेट में दर्द आज हो रहा है तो अल्ट्रासाउंड के लिए वेटिंग करनी पड़ रही है आठ आठ दिन के लिए।
आज़ादी से पहले, आज़ादी से पहले जिन आप बोलने दोगे तब तो क्लियर करूंगा।
जिन्ना इस देश के नायक हैं। आप मुझे ये क्लियर करिए, जिन्ना इस देश के नायक हैं।
इससे अच्छे दिन और कौन से आएंगे। अब दो सौ रुपये जो है सरसों का तेल बिक रहा है, सौ रुपये पेट्रोल बिक रहा है, एक हज़ार रुपये का सिलेंडर।
वो लगातार कहते हैं कि पग पग पर पग पग पर गौशाला बनाने का जो काम है उनकी सरकार में किया गया है, लेकिन ये तस्वीर हमारे कार्यक्रम के सामने जो लगातार तमाम इनके दावों की पोल खोल करती है। सियासत की लड़ाई में दरअसल जो खत्म करने की जो कवायद है वो तब होती है जब मतपेटियां खुलती हैं। मतपेटियां खुलने का जो सिलसिला है अमूमन हर पाँच साल बाद आता है और ये एक त्योहार है जो हर कोई देखता है, जहां पर जनता भी होती है और नेता भी होते हैं। ये सिलसिला इसी तरह जारी है जिस तरीके से हमारी चुनावी यात्रा जारी है। नमस्कार, मैं Kavendra Chauhan हूं और आप देख रहे हैं माहौल गर्म है। माहौल गर्म है में पश्चिमी uttar pradesh को कवर करने के बाद हम अवध क्षेत्र में घूम रहे हैं। ये एटा जिला है जहां की एटा सदर विधानसभा ये क्षेत्र लगता है। यहां पर आज हम आए हुए हैं। यहां पर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल ये चुनाव किन मुद्दों पर है, किस मुद्दों को लेकर यहाँ पर गर्माहट है और कौन सी पार्टी जो है वो गर्दिश में नजर आती है। ऐसे में हमारे साथ यहाँ पर एटा के नेतागण और साथ साथ सम्मानित जनता मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं आप सभी के लिए। इसके साथ ही नेतागण भी मौजूद हैं। दरअसल यहाँ पर समस्याओं के साथ साथ समाधान पर भी बात होगी और क्या कुछ नहीं हो सका जो पुरानी सरकारें नहीं कर पाई थी और इस बार भी कहीं ना कहीं मामला डामाडोल सा नजर आता है। ऐसे में कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले जो हमारे कार्यक्रम की संरचना है कि नेतागण खुद अपना परिचय देंगे, इसके बाद हम एक एक वर्जन लेंगे, फिर जनता पर आएंगे, फिर काउंटर अटैक शुरू करेंगे। अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम चंद्रकांत गांधी है और मैं जिलाध्यक्ष हूँ कांग्रेस कमेटी जिला एटा का।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कार्यक्रम में शामिल होने का। आप परिचय दीजिएगा।
मेरा नाम रविंद्र बघेल है, आज़ाद समाज पार्टी से मंडल का उपाध्यक्ष हूँ मैं, अलीगढ़ मंडल।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका कार्यक्रम में शामिल हो गया। आप परिचय दीजिएगा।
प्रमोद गुप्ता हूँ मैं, सीनियर लीडर हूँ बीजेपी का।
ठीक है, बीजेपी से आप, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। आप परिचय दीजिएगा।
सुरेश कुमार वर्मा, जिला अध्यक्ष, आम आदमी पार्टी से।
टोपी ने पहले ही परिचय दे दिया था हालांकि, ठीक है, आप परिचय दीजिएगा।
शराफत हुसैन काले, जिला अध्यक्ष, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी।
ठीक है, प्रसपा से आप, ठीक है, आपका बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम में शामिल हुआ। आप, आप बताइएगा।
संदीप यादव, जिलाध्यक्ष, युवजन सभा, समाजवादी पार्टी।
ठीक है, सपा से आप, ठीक है, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। आप परिचय दीजिएगा।
धर्मेंद्र सिंह यादव, विधानसभा प्रभारी, सदर एटा, प्रसपा।
ठीक है, प्रसपा से आपका भी बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। आप परिचय दीजिएगा।
मैं मेधाव्रत शास्त्री, मैं एटा का साधारण और आम नागरिक हूँ और एटा की वेदना को लेके यहाँ बैठा हूँ।
ठीक है, ये बहुत अच्छी चीज है कि नेता है, जनता है, उसके साथ साथ समाज के जो लोग हैं जो सेवा का भाव रखते हैं वो भी मौजूद हैं। हालांकि नेतागण भी लगातार कहते हैं कि हम जनसेवा का भाव रखते हैं, लेकिन अब कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले जिनके हाथ में सत्ता का रथ है उनसे बात करेंगे। सत्ता की चाबी जेब में है। सबसे पहले वो एक मुख्य चीज बताइएगा जिसको लेकर आपको फख्र होता हो कि यार ये चीज हमारी सरकार ने जो कि ये कोई नहीं कर पाया, हमने वो चीज कर दिखाई।
एटा जनपद में एक चीज़ नहीं है, कई चीज़ें हैं जिनसे फक्र होता है। सबसे पहले तो मैं कहूँगा यह मेडिकल कॉलेज, यह कभी हमने सोचा भी नहीं था कि एटा मेडिकल कॉलेज होगा, न किसी ने मांग उठाई थी। लगभग पाँच सौ छः सौ करोड़ की लागत से मेडिकल कॉलेज। दूसरा, एटा के आसपास टूटी सड़कें थी, आज एटा कासगंज जाइए फोर लाइन है। एटा का बाईपास बनना है, करोड़ों रुपए लग।
लेकिन ग्रामीण इलाकों में सड़कों की समस्या तो एक मुद्दा है, ऐसा जब हमने रिसर्च करके जानकारी ली। स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर भी यहाँ पर जनता की नाराजगी है, ये भी हमने जानने की कोशिश की है यहाँ पर रिसर्च के थ्रू। तो इस पर क्या कह रहे हैं आप?
स्वास्थ्य सेवाएं, जब मेडिकल आ गया, अब डॉक्टर्स आ गए, एक सौ पच्चीस डॉक्टर्स आए, अभी शुरू हुआ है तो धीरे धीरे सब सुधर रहा है। गांव की सड़कें हैं।
मतलब अब सुधरना शुरू हुआ है धीरे धीरे।
हाँ, नहीं अब मेडिकल नहीं, नहीं तब तो जिला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल था और जो भी सब व्यवस्थाएं थी, कोरोना में बहुत अच्छी व्यवस्थाएं रही, पर अब एक
पौने पांच सालों में क्या होता रहा फिर? पांच साल में जो वादे किए थे आपने एटा के लिए, वो आपको लगता है कि आप पूरे कर सके?
पूरे नहीं एटा जनपद में उससे ज़्यादा बहुत इतना कभी रुपया जब से स्वतंत्र देश हुआ आप तीन सौ करोड़ तो इसमें शहर में सीवर में लग गया।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि बहुत बेहतरी के साथ और बहुत शानदार काम आपने करके दिखाया है। समाजवादी पार्टी का गढ़ भी माना जाता है और इसके साथ ही साथ आपसे पहले ये थे, ये कह रहे हैं कि जितने वादे किए थे उससे दरअसल ज्यादा पूरे कर दिखा दिए हमने।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का दूसरा नाम झूठ पार्टी भी है और ये किसी से छिपा भी नहीं है। अभी बता रहे थे भाई साहब की जो मेडिकल, जिस मेडिकल कॉलेज की बात कर रहे हैं वो मेडिकल कॉलेज भी समाजवादी पार्टी सरकार में श्री अखिलेश यादव जी ने uttar pradesh के लिए 25 मेडिकल कॉलेज मांगे थे, 24 मांगे थे, जिनमें एक एटा का भी था। और वो मेडिकल कॉलेज अभी पौने पाँच साल सरकार होने को आ गए, अभी तक पूरा नहीं हुआ। माननीय प्रधानमंत्री जी ने वर्चुअल उसका उद्घाटन कर दिया, उसमें न कभी प्लस्तर हुआ है, न खिड़कियां लगी हैं, पानी भरा हुआ है।
वो तो कह रहे हैं कि डॉक्टर भी नियुक्त हो गए, सब कुछ।
तो आप पता कर लीजिए अगर हो गए तो। और डॉक्टरों की कमी केवल एटा नहीं, पूरे uttar pradesh में है, ये किसी से छिपी नहीं है स्वास्थ्य कर्मचारियों की। और जो स्वास्थ्य का हवाला दे रहे हैं, कोरोना काल में आप बताइए, लोगों ने अपनी पीठ पे सिलेंडर लाद लाद के, अपनी डेड बॉडियाँ लाद लाद के या गंगा नदी में लाशें बहते हुए किसने नहीं देखी? आप मुझे
ठीक है, एक, एक अच्छा ठीक है, एक चीज समझाने की कोशिश कीजिएगा हमें कि 2017 तक, अगर मैं 2017 पे कार्यक्रम कर रहा होता तो निश्चित स्पष्ट और बहुत साफ तरीके से हम देख सकते थे कि सपा ही यहाँ पर सब कुछ थी। वर्चस्व खत्म कैसे हुआ, कम कैसे होता चला गया, आप हारे कैसे?
देखिए, ये राजनीति लोकतंत्र में अभी तक आप मुझे कोई ऐसा इतिहास बता दो जब से आज़ादी हुई है देश की और उस राज्य में बराबर सरकार चलती रही।
नहीं, कुछ मुद्दे तो होंगे जहां आप बैक, हाँ, बैकफुट पर चले गए।
मैं बताता हूँ ना, मैं बताता हूँ। देखिए, जितना काम समाजवादी पार्टी सरकार में हुआ वो रिकॉर्ड है। वो चाहे युवाओं के लिए लैपटॉप वाली व्यवस्था हो या रोजगार की व्यवस्था हो, एम्बुलेंस की व्यवस्था हो, जो आज ये गुंडागर्दी का आरोप लगाते हैं, अखिलेश यादव जी ने सौ नंबर व्यवस्था दी थी, जबकि चुनावी घोषणा पत्र में नहीं थी पिछली बार।
ठीक है, आपकी सरकार में रोजगार मुकम्मल था पूरा, पूर्ण रूप से।
रोजगार मुकम्मल था। और जो एटा के बगल में एक विद्युत तापी परियोजना बन रही है, आप आए होंगे तो आपने देखी होगी, इतनी बड़ी परियोजना ये सिर्फ अखिलेश यादव जी के काम की ही then है कि आज एटा में चहुमुखी विकास दिख रहा है। चाहे अस्पताल की बात करें, चाहे ये रोड की बात करें, चाहे जो वो बिजली के लिए अखिलेश यादव जी ने पावर प्लांट लगाया उसकी बात करें, समाजवादी पार्टी से विकास में ये कहीं नहीं लड़ पाएंगे।
ठीक है, समाजवादी पार्टी से आप विकास में कहीं नहीं लड़ पाएंगे, इनका ऐसा कहना है। आम आदमी पार्टी से बात कर लेते हैं। आम आदमी पार्टी जो है इंट्रोडक्टरी फेज में बिल्कुल नए नए आए हैं, सामने खड़े हैं, पार्टी कार्यालय का निर्माण चल रहा है, अभी ईंटें लग रही हैं, प्लस्तर हो रहा है। ऐसे में आपको नहीं लगता कि चुनाव में आप कहाँ खड़े हो पाएंगे लोगों के सामने? इनका तो कैडर भी काफी मजबूत है।
जनता के बीच हमारे जाने का क्राइटेरिया शिक्षा, स्वास्थ्य, दिल्ली मॉडल, भिन्न प्रकार की सड़सठ योजनाएं हैं जिनके मार्फत हम जाएंगे और युवा जानता है और वोटर जानता है कि हमें कहाँ वोट देना है और हम भाजपा को मात दे पाएंगे।
ठीक है, आपको नहीं लगता कि uttar pradesh या बिहार की बात करें तो किसी का नाम भी पूछते हैं तो जात पहले बता देता है, जात धर्म ये सब चीजें एक मेन फैक्टर्स यहाँ पर काम करते हैं। शिक्षा का नाम लेकर आप कब तक टिक पाएंगे?
आप बिल्कुल कह रहे हैं, सही कह रहे हैं कि uttar pradesh में जातिगत समीकरण गंभीर मुद्दा है, परंतु आप ये देखिए जातिगत मुद्दों को यह तोड़ा है तो आम आदमी पार्टी ने तोड़ा है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि 2022 इलेक्शन में युवा इस मुद्दे को, मिथक को तोड़ करके आम आदमी पार्टी को वोट करेगा।
ठीक है, आम आदमी पार्टी को वोट करेगा युवा। ठीक है, कांग्रेस पर भी आ जाते हैं। ये जरा समझाने की कोशिश कीजिएगा कि कांग्रेस ठीक है आई, जोश भर रही है, काम कर रही है, प्रियंका गांधी जी तस्वीरों में दिख रही हैं, जगह जगह जा रही हैं, हर जगह एक इमोशनल कार्ड जो है वो खेल रही है, कनेक्टिविटी बनाने की कोशिश कर रही है, लेकिन ऐसा ही लगता है कि थोड़ी देर कर दी।
जी नहीं, देर नहीं कर दी। सही बात तो ये है कि आप पहले आपका धन्यवाद कि क्योंकि आप मीडिया वाले हैं, आपने कम से कम ये समझा तो सही कि प्रियंका गांधी जी काम कर रही हैं, सबसे पहली बात तो ये।
अब समझा, वही मैं कह रहा हूं कि इतने साल नहीं समझ समझा पाई वो, अब समझाने की कोशिश कर रही है, तो देर नहीं हो गई है?
जी देर कभी नहीं होती है, जब जागो तब सवेरा होता है।
तो ये सवेरा तो फिर बहुत जल्दी रात भी आ जाएगी, क्योंकि बहुत लेट कर दिया सवेरा होते होते।
क्योंकि
प्रभु
जी नहीं, लेट नहीं है, अभी भी इलेक्शन में टाइम है और यूपी की जनता ये समझ रही है कि हमारे लिए कौन खड़ रहा है, कौन लड़ा लड़ रहा है हमारे लिए। बीजेपी ने जिस तरह से पूरे यूपी को बर्बाद किया है, तबाह किया है, चाहे कोरोना काल हो चाहे अभी का काल हो, जिस तरह से एटा की और कासगंज में अभी अभी आप देख लीजिए, अल्ताफ वाला कांड देख लीजिए, आगरा का कांड देख लीजिए, वाल्मीकि वाला, हाथरस का कांड अभी अभी होके गया है कुछ दिन पहले। कहाँ थे मोदी, कहाँ थे योगी? जो मोदी जो पैर धो रहे थे वाराणसी में सफाई कर्मचारियों के, उनकी आवाज़ नहीं निकलती जब दलितों पर अत्याचार होते हैं तब तब कहाँ चले जाते हैं ये लोग?
यही सारे मुद्दे सपा भी उठा रही है, यही मुद्दे प्रसपा भी उठा रही है, यही मुद्दे आम आदमी पार्टी भी उठा रही है, यही मुद्दे आप भी उठा रहे हैं। जनता किसको वोट देगी फिर ऐसे?
ये मुद्दे कोई नहीं उठा रहा, क्योंकि सपा, बसपा और अन्य जो पार्टियां हैं ये सीबीआई के डर के मारे बिल्कुल बिल में घुस चुकी हैं अपने, इनमें कुछ दम नहीं है। केवल प्रियंका गांधी जी हैं जो लखीमपुर खीरी भी जाती हैं, हाथरस हत्याकांड में भी जाती हैं, और कासगंज चाहे कहीं भी का भी मुद्दा हो, चाहे आगरा का मुद्दा हो, हर जगह वो आवाज़ उठा रही हैं, हर जगह बीजेपी की तानाशाही से लड़ रही हैं। और इनका जो तालिबानी कैडर आरएसएस है उससे भी वही लड़ सकती हैं। बाकी ये सपा बसपा में दम नहीं है कि ये कुछ कर सकें।
ठीक है, सपा बसपा में दम नहीं है कुछ कर सके। आप आजाद समाज पार्टी से हैं, ये बताने की कोशिश कीजिएगा कि कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिनको चुनाव पूर्व जो विपक्ष के लोग होते हैं, विपक्ष जो होता है उनको मजबूती के साथ उठाता है ताकि सरकार की जो नींद है ना उसको तोड़ा जा सके। ऐसे में प्रियंका गांधी जी की मैं बात करता हूँ या फिर अखिलेश यादव की भी बात कर लूँ, तमाम लोग जो हैं मुद्दों पर काम करते दिखते हैं, नजर आते हैं, वहाँ पकड़ते हैं, पकड़ मजबूत करते हैं। आजाद समाज पार्टी से अगर बात करूँ तो चंद्रशेखर जी नजर नहीं आए कई जगहों पर,
नहीं, चंद्रशेखर जी नज़र आए जहाँ पर दलितों का उत्पीड़न हुआ वहाँ पर हर जगह नज़र आए, और वो एक ऐसे नेता हैं, उभरते हुए नेता हैं, यहाँ तक कि पूरे वर्ल्ड में जो एक
एक समाज विशेष के नेता हैं।
नहीं समाज विशेष नहीं, बहुजन समाज, हम लोग बहुजन समाज को जोड़ रहे हैं। और जहाँ तक कि हम बताएं आपको कि जो वर्ल्ड से जो टाइम्स मैगजीन की जो आती है उसमें दो सौ अनु जो आगे निकलने वाले नेता, जो भावी जो नेता बढ़ रहे हैं, उसमें उनका भारत भारत में उनका ही नाम आया है। इस हिसाब से
लोग कहते हैं कि चंद्रशेखर जी तो बड़े नेता बनते जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मायावती के कैडर को काटने का काम कर रहे हैं सर।
नहीं, मायावती के कैडर को काटने का काम तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन मायावती पहले से ही चार बार की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। उस टाइम चंद्रशेखर का तो कोई नाम ही नहीं था। वो तो इस बार जो अब वो जो चुनाव लड़ा जाएगा 2022 में, उसमें वो अपना पहला चुनाव लड़ेंगे। तो इससे पहले से काटने का तो कोई मतलब ही नहीं होता कि पहले से काटा या
वो भी बहुजन समाज के नेता हैं, आप भी बहुजन समाज के नेता हैं, तो दोनों में समझ नहीं आ रहा। हाँ
उनका तो नुकसान पहले से ही होता आया है, बसपा का नुकसान तो पहले से ही होता आया। अब तो ये 2022 में जो चुनाव होगा तभी तो नुकसान करेंगे ये, इससे पहले तो
अच्छा ठीक है, 2022 में आप नुकसान करने की जो तैयारी है वो पूरी आपने कर लिया। प्रसपा से बात करना चाहूंगा, समझ में नहीं आ रहा, दरअसल लोग बड़ा कंफ्यूज्ड हैं कि असली समाजवाद कौन सा है। प्रसपा का भी रथ चल रहा है और सपा का भी रथ चल रहा है, दोनों रथ का मिलन तो अभी तक दरअसल हो नहीं पाया है। बातें लगातार जारी है कि आज होगा कल होगा, लोग कंफ्यूज हो रहे हैं।
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का रथ चल रहा है, दूसरी पार्टी का रथ कहाँ चल रहा है? आप बता दें कहीं चल रहा हो रथ?
नहीं, अखिलेश यादव भी यात्रा निकाल रहे हैं।
नहीं, एक दो दिन रथ चलाने से रथ थोड़ा चल रहा है। पूर्वांचल में आज भी देख लिए हमारे नेता माननीय शिवपाल सिंह यादव जी सामाजिक परिवर्तन रथ यात्रा लेकर निकल रहे हैं। आप चैनलों के माध्यम से भी देख रहे होंगे, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया पे हज़ारों लाखों की तादाद में जनता दिखाई दे रही है उनके साथ।
नहीं, समाजवादी लोग हैं वो नहीं समझ पा रहे कि कौन से रथ में सवार होना है।
अब समाजवादी, असल समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं वो हमारी पार्टी है। माननीय नेताजी हमारे संरक्षक हैं, मुलायम सिंह यादव जी हमारी पार्टी के। उनके बाद किसी का नाम आता है समाजवादी नेता का, वो माननीय शिवपाल सिंह यादव जी का।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि असली समाजवादी आप हैं, ये नकली समाजवादी हैं?
अब बात आ जाती है, जैसे अभी ये जितने दल के लोग बैठे हुए हैं विकास की बात कर रहे हैं, कोई कहता है मैं नहीं, असली समाजवादी पार्टी के नेता तो मुलायम सिंह यादव और शिवपाल सिंह यादव जी हैं,
नहीं नहीं, असली समाजवादी और नकली समाजवादी पर थोड़ा क्लियर करिए। ठीक है, आप असली समाजवादी हैं, ठीक।
इसमें कोई शक तो है नहीं। और रह जाती है विकास की बात, किसान को चाहिए पानी। हमारे राष्ट्रीय नेता सिंचाई मंत्री थे, पुल नहरों का काम उनने करा, सड़कों का जाल बिछाया उन्होंने, जो आज तक आज की डेट में भी हम उन सड़कों पर चल रहे हैं।
ये कह रहे हैं कि अखिलेश यादव जी ने किया है।
नहीं, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर माननीय शिवपाल सिंह यादव जी थे। जैसे हमारे बड़े भाई प्रमोद गुप्ता जी बीजेपी के नेता बैठे हैं, गड्ढा मुक्त की जो उन्होंने नारा लगाया इनकी पार्टी ने, सरकार ने, गड्ढा मुक्त तो नहीं कर पाए उन्होंने, गड्ढे और खोद डाले, उसे ही नहीं भर पा रहे हैं। सत्यानाश तो uttar pradesh की योगी सरकार ने पूरे uttar pradesh का कर दिया, खास तौर से एटा जनपद का कर रखा है। इनके पास बातों के अलावा कुछ भी नहीं है।
ठीक है, अगर इनके साथ आपका गठबंधन होता है, स्थिति बनती है तो कर रहे हैं ना आप सपा के साथ?
इसके साथ हमारे राष्ट्रीय नेता यहाँ जो फैसले ले लेंगे, कार्यकर्ता हैं हम तो उनके पीछे चल देंगे।
अगर बीजेपी के साथ जाने का फैसला ले लेते हैं तो?
हमारे नेता ऐसा कभी नहीं कर सकते। साढ़े चार, साढ़े नहीं, साढ़े चार साल जो हो गई भारतीय जनता पार्टी की सरकार को, लगभग विपक्ष की असल भूमिका कोई निभा रहे हैं सड़कों पर।
नहीं, नेता है, फैसला तो कुछ भी ले सकते हैं।
सड़कों पे जो निभाई है वो माननीय शिवपाल सिंह यादव जी ने निभाई है।
इसके अलावा एक नाम और ले दीजिए कोई।
अब एक नहीं, माननीय शिवपाल सिंह यादव जी ने सड़कों पे निभाई है। आपने देखा होगा जैसे अभी भाइयों ने लखीमपुर खीरी की बात कर रहे, लखीमपुर खीरी के लिए हम भी आज कह दें यहाँ से निकलने हमें पुलिस ही रोक लेगी। असल नेता तो माननीय शिवपाल सिंह यादव हैं, जिनने दीवार फालंग।
सपा कहती है कि आप छोटा दल है, कभी भी उनके साथ आए तो उनके दरवाजे खुले हैं।
हम सपा की और बसपा की बात नहीं कर रहे, जिसको हमारा छोटा दल दिख रहा है दो हज़ार बाईस में दिखाई दे जाएगा।
ठीक है, 2022 में उनको दिख जाएगा कि क्या है क्या नहीं है। लेकिन हाँ, ऐसे में यहाँ पर आप भी हमारे साथ हैं, ये चीज और समझने की कोशिश करेंगे कि प्रसपा के पिटारे में एटा के लिए क्या कुछ है।
एटा के लिए प्रसपा के सीट हो सकती है और उसके बाद में जो है जहाँ एटा में जो बीजेपी ने काम किया है वो सबसे ख़राब काम ये है कि बीजेपी पीछे सबसे रही है। <clears throat> एक तो स्वास्थ्य है, और क्या कहते हैं पढ़ाई लिखाई, इसमें कोई भी उसका ध्यान नहीं है। जितने व्यापार हैं वो भी सब पीछे जा रहे हैं, किसान हैं वो भी पीछे जा रहे हैं, कोई भी बीजेपी से खुश नहीं है।
ठीक है, इकोनॉमी, एजुकेशन, हर फैक्टर पे जो बीजेपी है वो कमजोर नजर आती है। जनता पर भी बात करेंगे, लेकिन आपसे पहले ये जानना चाहूंगा, तमाम सब नेता अपनी अपनी तरह से बातें कर रहे हैं। जो सत्ता में है वो ऐसा ही होता है, जो सत्ता में वो कह रहे हैं कि सब सुंदर सुंदर है, सब एकदम कायाकल्प कर दिया हम लोगों ने। लेकिन जो विपक्ष के लोग हैं वो कह रहे हैं कि हमारी जब सरकार थी तब तो दरअसल टोक्यो था, अब ये टाई टाई फिस नजर आ रहा है। तो इस पर क्या कह रहे हैं आप?
पक्ष और विपक्ष के ये जो विमर्श है, ये राजनीतिक दलों का विमर्श है, ये एटा की आम जनता का विमर्श नहीं है। और उस दर्द को शायद जैसे ही हम सफ़ेद पोश हो जाते हैं उसके बाद उस दर्द को हम एहसास नहीं कर सकते। आज़ादी जब मिली है वो एक सुखद झरोखा था इस जनपद के लिए। उसके बाद इन सत्तर वर्षों में सिर्फ हमने खोया है। जब हम आज़ाद हुए हमें यहाँ एक रेलवे स्टेशन मिला जो आज तक वहीं स्थिर है। ये अकेला जनपद होगा, आप पूरे uttar pradesh में घूमेंगे, जिसका आज तक सामान्य रेल विस्तार नहीं हुआ। हमारे पास एक पार्क था, महावीर पार्क, जिसे मेहता पार्क कहते हैं, वो समय के साथ समाप्त हो गया। हमारे पास एक डिग्री कॉलेज था जहां सिर्फ आर्ट फैकल्टी थी हायर एजुकेशन के लिए, आज तक उसे साइंस फैकल्टी में कोई भी कन्वर्ट नहीं कर पाया। और जिस मेडिकल कॉलेज का झुंझुना आपको यहाँ सुनने को मिल रहा है कि मैंने दिया, मैंने बनवाया, परसों उस मेडिकल कॉलेज में एक सामान्य पैरासीटामोल दवा उपलब्ध नहीं थी। और जिस दिन से वो अस्तित्व में आया है वहां अब तक छह से सात प्राचार्य बदल चुके हैं और भ्रष्टाचार का एक बड़े बड़े प्रतिमान वो गढ़ रहा है। तो बात क्या, ये जो राजनीतिक पार्टियां जितनी भी आई, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ इस एटा को एक बड़े विध्वंस में धकेला है। एक भी आशा की किरण ना अभी है और ना मुझे आने वाले भविष्य में दिखती है।
ये बताइएगा, महंगाई, बेरोजगारी और जो तमाम जो मुद्दे हैं, जो असली मुद्दे हैं दरअसल, उन पर आप क्या कह रहे हैं? क्योंकि उन पर तो त्राही त्राही मची हुई है, हर जगह जनता परेशान है, हैरान है, और आप जो है उस पर चुपचाप है। क्या है?
ऐसा है, इन विरोधी हैं हमारे जब
नहीं, विरोधी नहीं, जनता की बात कर रहा हूँ। विरोधी का ठीक है, वो अपना नेता, जनता खुश है, बेरोजगारी से खुश है, महंगाई से खुश है, त्राही त्राही जो कोरोना के वक्त हुई उससे जनता खुश है। नेताजी आप खुश हैं कि जनता खुश है?
नहीं, नहीं, बेरोजगारी की बात है, वो तो आंकड़े हैं, कितने हमारी सरकार ने रोजगार दिए, कितनी नौकरियां लगी हैं।
नहीं, आंकड़ों का क्या करें, आंकड़ों का झांझड़ छोड़िए, आप ये बताइए कि आप खुश हैं कि जनता खुश है? यहाँ तो त्राही त्राही मची हुई है, सड़क, मोहल्ले, गली, नुक्कड़, चौराहे, हर जगह लोग परेशान हैं। युवा कह रहे हैं बेरोजगारी चरम पर है, गृहिणियां कह रही है कि सिलेंडर कैसे भरवाएं, एक युवा जो स्कूल पढ़ने जा रहा है वो कह रहा है कि गाड़ी में तेल कैसे डलवाएं। इस पर क्या है?
रहा तेल, तेल के पैसे तो भारत सरकार, uttar pradesh सरकार ने घटाई।
आप जो शर्ट पहने हैं ये तीन सौ रुपए की है, कल मैं आपको ये छह सौ की बेच के कहूँ कि पाँच सौ की ले लीजिए आप, फिर
आप बुद्धिजीवी हैं, तेल का तेल का
नहीं, आप उस, आप ठीक है, रुकिए, आप जलेबी मत बनाइए, जलेबी मत बनाइए, सीधी रखिए इसको। ये समझाने की कोशिश करिए कि जो त्राही त्राही मची हुई है महंगाई को लेकर, बेरोजगारी को लेकर, इस पर अगर यहाँ के स्थानीय लोगों ने वोट डालना शुरू कर दिया तो आप बहुत बुरे फंस जाएंगे, लगता है आपको?
ऐसा है रहा है आपके तेल का जो आपने कहा है,
तेल कहाँ जा रहे हैं आप? मेरे को हर चीज पे बात करिए। हाँ
सुनिए, वो तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जैसे होता है उस हिसाब चलता है। फिर भी हमारी भारत सरकार, uttar pradesh सरकार ने पैसे घटाए।
ठीक है, आप इतने सक्षम नहीं है कि बाजार को काबू कर सके, आप नहीं जानते ये सब चीजें। नहीं वो कहते हैं कांग्रेस वाले भी कह देंगे कि मनमोहन सिंह जब थे तब हमने कितने अच्छी तरीके से अर्थव्यवस्था को उभारा, आप नहीं कर पा रहे,
नहीं नहीं, काबू है। दूसरा यह रहा, नहीं कर क्यों नहीं रहे, कर कंट्रोल।
आप नहीं कर पा रहे, आप फिर महंगाई जो चरम पर आप कह रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय बाजार की वजह से,
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जब कच्चा तेल महंगा मिलेगा तो महंगाई तो होगी।
आप इस पर कुछ नहीं कर सकते, ऐसा ही रहेगा। मतलब दोबारा अगर बीजेपी की गवर्नमेंट रिपीट करती है तो महंगाई जो है यही लागू रहेगी, यही परस्पर चलती रहेगी। किसी को भी अगर कोई सवाल करना हो तो वो सवाल कर सकता है किसी भी वक्त। हाँ बताइए
सर नमस्ते, मेरा नाम पुष्पेंद्र यादव है।
पुष्पेंद्र जी। ठीक है पुष्पेंद्र जी, क्या कह रहे हैं?
हम सर बीजेपी को ही वोट देते आए आज तक, लेकिन हमारे गांव एटा किसी में कोई सुधार नहीं है। हमने कल अपने गांव अंबारी में देखा जाके शिक्षा से संबंधित सरकारी विद्यालय में अध्यापक, प्रधानाध्यापक बच्चों से झाड़ू लगवा रहे थे। ये हमारा शिक्षा में सुधार है यूपी में। और सरकार, सरकारी जो हॉस्पिटल हैं ये सुधार है ओनली के नाम बदले जा रहे हैं उनके। और अगर पेट में दर्द आज हो रहा है तो अल्ट्रासाउंड के लिए वेटिंग करनी पड़ रही है आठ आठ दिन के लिए। अगर दर्द आज हो रहा है तो मरेगा आदमी आज या आठ दिन बाद वो वेट करके मरेगा। ये चल रहा है सर, कोई व्यवस्था नहीं है शिक्षा, शिक्षा और स्वास्थ्य से संबंधित।
तो आप कह रहे हैं कि व्यवस्था दरअसल पूरी तरीके से डामाडोल मची हुई है और व्यवस्थाओं पर बहुत परेशानियां हैं, व्यवस्थाओं को लेकर आप बड़ी अच्छी बातें कर जाते हैं, तो इसको जरा थोड़ा सा प्रकाश डालिएगा, क्या कुछ है
आम आदमी पार्टी दिल्ली के मॉडल की तर्ज पर,
दिल्ली का मॉडल कैसे आप तर्ज पर थोड़ा समझाइएगा, क्योंकि वहां पर दो तीन करोड़ की जनता है, यहाँ पच्चीस छब्बीस सत्ताईस करोड़ की। हाँ,
अगर आपने करोड़ के हिसाब से बात की तो दिल्ली की आबादी और उसका बजट साठ करोड़ बजट, साठ हजार करोड़ का बजट दो करोड़ की जनसंख्या पर यदि आप भाग देंगे तो तीस हजार रुपये प्रति व्यक्ति प्रति वार्षिक आएगा। अर्थात दिल्ली की सरकार एक व्यक्ति से तीस हजार रुपये एक वर्ष में लेकर के उनको सड़सठ सुविधाएं निःशुल्क प्रोवाइड कराती है। इसके सापेक्ष uttar pradesh सरकार की देखेंगे तो सत्ताईस करोड़ की जनसंख्या जैसे आप बड़ी बता रहे हैं, यहाँ का साढ़े
आपको एक्सपीरियंस किस चीज का है? यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था, कानून व्यवस्था एक बड़ा मुद्दा है, आपको तो एक्सपीरियंस ही नहीं उसका। कानून व्यवस्था तो आपके अंडर में रही नहीं दिल्ली में, आप कैसे करेंगे उसको? अभी मैं कह दूंगा कि यमुना में जिस तरीके से देखिए स्मॉग दिख रहा है, सब कुछ दिख रहा है, आप कहेंगे वो हमारे अंडर में नहीं होता, एमसीडी वाले जाने। तो आपको तो एक्सपीरियंस ही नहीं है इन चीजों का, और यहाँ बहुत बड़ा मुद्दा है ये कानून व्यवस्था, कैसे कैसे मैनेज करेंगे
आप ये तो वो है, ये तो वह चीज अंडर में देंगे। नहीं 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 नहीं, मैनेज करना कतई बड़ा मुद्दा नहीं है, मैनेज करना करना कतई बड़ा मुद्दा नहीं है, वह विभाग अंडर गवर्नमेंट आना चाहिए। अभी अपने बात उसको पूरी खत्म हो जाने दीजिए। uttar pradesh की जनसंख्या सत्ताईस अट्ठाईस करोड़ पर साढ़े पाँच लाख करोड़ का बजट, इसका अगर भाग देंगे तो उत्तर आएगा एक लाख तेईस हजार समथिंग। एक व्यक्ति चाहे अनचाहे रूप में पूरे वर्ष में uttar pradesh भाजपा सरकार को एक लाख तेईस हजार दे रहा है और उसे निःशुल्क या उसके मदद के रूप में कुछ भी नहीं मिल रहा है, यहाँ तक कि उसके वजीफा तक का मार लिए गए। ऐसी सरकार हम पहले शिक्षा के बजट को बढ़ाएंगे, हमारे मनीष सिसोदिया ने uttar pradesh में अनाउंस किया है कि हम आएंगे तो सबसे पहले शिक्षा बजट को, जो इस समय बा-, uttar pradesh सरकार में चार प्रतिशत से घट करके तीन प्रतिशत हुआ है, हम उसको बढ़ाकर पच्चीस परसेंट करेंगे।
आप देंगे?
बीजेपी के बैठे हुए हैं यहाँ पे और अलग दल के भी बैठे हुए हैं। अभी तो मौजूदा जो सरकार है उससे ही सवाल करने का राइट बनता है। पहली चीज़ शिक्षा, शिक्षा में कोरोना काल में बिल्कुल ख़त्म हो चुकी। दूसरा आपका मेडिकल सुविधा, तीसरा महंगाई, चौथा किसान का मुद्दा और लॉ एंड ऑर्डर जो अभी बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है यूपी में। आम जनता को कुचला जा रहा है, किसान अपनी मांग के लिए बैठे हैं, उनके ऊपर गाड़ियां चलाई जा रही हैं।
वो काउंटर कर देंगे कि लॉ एंड ऑर्डर आपकी सरकार में ज़्यादा खराब था। ठीक है, आप एक पार्टी से हैं इसलिए इतनी बात रखते हैं आपकी। बाकी जैसा कि आपने देखा कि लॉ एंड ऑर्डर को लेकर वो कह रहे हैं कि आपकी सरकार में क्या कुछ था आप सोच भी नहीं सकते, वो कह रहे हैं कि हमारी सरकार में तो इतना बढ़िया हो गया कि सब चोखा चोखा है। तो इस पर क्या समझते हैं आप?
मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा जो तथ्यात्मक है वो एनसीआरबी का डाटा है और 2020 की एनसीआरबी की रिपोर्ट कहती है कि अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यकों पर, महिलाओं पर और दलितों पर जो अत्याचार है वो 20% इजाफा हुआ है। जब सड़क पे चलते हुए किसानों को कुचल दिया जाए, फर्रुखाबाद जेल में कैदी अपना शासन कर लें, मनीष गुप्ता से लेके अरुण वाल्मीकि से लेके अल्ताफ तक अगर पुलिस कस्टडी में मारे जाने लगे, उसके बाद किस मुंह से कोई भी दल लॉ एंड ऑर्डर और न्यायिक व्यवस्था की बात कर सकता है कि हमारा हमारा शासन भय मुक्त है, डर मुक्त है या न्याय मुक्त है? ये सारी परिस्थितियां आपके सामने, आप कोई भी जुमले फेंकते रहिए।
समय समय पर आती खबरें दरअसल सच का सामना करवा देती हैं। सपा से ये सवाल रहेगा कि बीजेपी के जो लोग हैं वो आरोप लगा रहे हैं आप पर कि 2017 से पहले इतने दंगे हुए, मुजफ्फरनगर दंगा हुआ, कानपुर की बात करते हैं, आगरा की बात करते हैं, उनकी जब से सरकार आई है तब से दंगे नहीं हुए, आपकी सरकार में दंगे होते थे,
देखिए, जो दंगे करवाने वाले थे वही सत्ता में आ गए। और आप दंगे
मतलब आप इतने सक्षम नहीं थे कि दंगों को रोक पाते।
तो सुनिए ना, आप दंगे रोकने का पूरा समाजवादी पार्टी ने प्रयास किया और जिनके साथ अन्याय हुआ था उनको उनको दोबारा सम्मान दिलाने का काम किया। आप दंगों की बात कर रहे हैं, आप मुझे बताइए, जैसे अभी बता रहे थे कि एक केंद्रीय गृह राज्य मंत्री का बेटा प्लान करके या हम लोग बैठे हैं कोई गाड़ी चढ़ा के कुचल जाए, ये दंगों से ये, ये आप क्या समझते हैं इसे? ये तो ये तो ये तो ये तो हमने अगर दंगे कराए होते तो फिर हम लोग उस सरकार में थे।
दंगों से दंगों से बड़ी चीज, आपने तो दंगे ही करवाए थे, ऐसा है।
कभी सरकार दंगे करवाती है? आप मुझे बताइए, जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं क्या वो दंगे करवाते हैं? दंगे कौन करवाता है? दंगे भारतीय जनता पार्टी ने अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए कराए। हिंदू मुसलमानों पर पूरा रोका, कहाँ नहीं रोका?
आप रोक नहीं पाए, आप लॉ एंड ऑर्डर काबू में नहीं कर पाए, आप सक्षम नहीं थे।
आप बताइए, कहाँ नहीं रोका?
आप कह रहे हैं आपकी सरकार जब थी तब वो दंगे कराते रहे, आप उसको रोक नहीं पाए, काबू नहीं कर पाए।
क्यों नहीं रोके गए? क्यों आप बताइए, नहीं रोके गए क्या? आप तो पूरे पत्रकारिता करते हैं।
मैं वही पूछ रहा हूं कि जब वो दंगे करवाते रहे आप रोक नहीं पा रहे थे, दंगे हो क्यों रहे थे?
रोके हमने, हमने बराबर दंगे रोके और जो जिसको सजा होनी चाहिए थी,
आपकी दोबारा सरकार आएगी फिर वो दोबारा दंगे करवा सकते हैं, आप ये कह रहे हैं।
अगर हमारी सरकार दोबारा आएगी तो उनके लिए इंतजाम है पहले से। हर हर चीज़ से एक सबक सीखने को मिलता है।
पिछली बार इंतजाम नहीं था।
लोग झूठ में उनके भ्रम में बह गए, लेकिन बार बार आदमी एक कांट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है।
जितना स्पेस था उतना भारतीय जनता पार्टी को मिल चुका है। लोग तंग आ चुके हैं, चाहे वो रोजगार हो, चाहे महंगाई हो, भ्रष्टाचार हो, चाहे स्वास्थ्य सेवाएं हो, सबने दुखी कर रखा है। और ज़्यादातर जनता का आज के समय में आप एक बात बताइए, पिछले लॉकडाउन से इस लॉकडाउन में महंगाई दोगुनी हो गई, सिलेंडर का दाम दोगुना हो गया, कड़ुए तेल का दाम दोगुना हो गया, आटे का दाम दोगुना हो गया। पहले आदमी तीन सौ तीन सौ रुपये कमा के आठ घंटे मेहनत करके अपने पहले रोटी भर के कुछ अपने बच्चों को हारी बीमारी और पढ़ाई पे लगाता था। आज बारह घंटे करके अपना पेट भरना मुश्किल हो गया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक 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 है, ठीक है, हाँ।
हंगर हंगर इंडेक्स में हंगर इंडेक्स में हिंदुस्तान का क्या नंबर है भुखमरी में, वो आपने देखा। और तेल दो सौ जहाँ दाम है और वहाँ पर तैंतीस छत्तीस लाख लीटर तेल राम मंदिर में दियों में जला दिया गया। उन लोगों से आप क्या अपेक्षा करते हो?
ठीक है, ठीक है। आपने कहा कि राम मंदिर के दियों में इतने इतने कर, हजारों करोड़ का जो तेल था वो जला दिया गया। वो कहते हैं कि आप सैफई महोत्सव करते हैं, हम तो दीपोत्सव करते हैं।
अच्छा, अभी जो गोरखपुर में जो महोत्सव,
नहीं, अब वो कह रहे हैं कि सैफई महोत्सव करते हैं, हम दीपोत्सव करते हैं।
अच्छी बात है ना,
आपने भी इतने ही करोड़ों रुपए आलिया भट्ट को, सलमान खान को देकर यहाँ पर कार्यक्रम करवाए।
एक तरफ तो देश के प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि बहुत बड़ी महामारी आई, इसमें बहुत हम लोगों का नुकसान हुआ, इसलिए देश हंगर इंडेक्स।
उस समय महामारी नहीं थी इसलिए आप ये कार्यक्रम करते थे सैफई महोत्सव के।
सुन तो लीजिए साहब, सुन तो लीजिए, सैफई महोत्सव में अगर कोई कार्यक्रम होता था तो उसमें ऐतराज क्या है?
हाँ,
वहाँ पे जो कार्य जो होता था उसमें सुविधाएं,
ऐतराज ये है कि जनता के पैसों से आप मुंबई से बॉलीवुड के हीरोइंस को बुलवाकर यहाँ पर कार्यक्रम करवाते थे, ऐसा बीजेपी का कहना है। वो जनता के टैक्स पेयर्स के पैसे थे और आप कार्यक्रम करवाते थे सैफई में, महोत्सव करवाते थे।
बिल्कुल आपकी बात मैं स्वीकारता हूँ कि तो ये बताइए टैक्स पेयर का पैसा कौन सा नहीं है? अगर वहाँ पर सैफई में महोत्सव होता था, उसमें योजनाएं थी, उसमें वाहन मिलते थे कि मोटरसाइकिल पे आपको इतनी छूट मिल रही है, गाड़ी पे आपको इतनी विशेष छूट मिल रही है, तो वो जनता का पैसा जनता के हित में लगाया जाता था।
अगर वहां पर कोई हीरोइन डांस कर रही है, कोई कार्यक्रम कर रही है, कोई स्किट चल रहा है, तो उसमें जनता का क्या हित छिपा हुआ है?
अगर कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहा है, सुनिए सुनिए, अरे मेरी बात सुनिए, अरे सुनिए तो सर, गोरखपुर में गो, अभी गोरखपुर महोत्सव हुआ, उसमें नितिन गडकरी जी जो देश के मंत्री हैं वो आए, वहां पे जो नृत्य हुआ था वो आपसे नहीं दिखा क्या आपसे?
सांस्कृतिक कार्यक्रम आलिया भट्ट करेंगे आकर, ऐश्वर्या राय करेंगे आकर। हाँ,
हमारे यहाँ तो इतना फुहड़ता है भी नहीं, इतनी फुहड़ता जिस मंच पे हुई।
नहीं, आपने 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 दीपों की बात करी थी, दीपों की बातों को लेकर उनका काउंटर मैंने आपके सामने रख दिया। आपने कहा कि इतने तेल जो था इतना बर्बाद कर दिया, इतना, इसको आप कैसे कह सकते हैं? वो दीपोत्सव था, वो कह रहे हैं कि आप तो सैफई महोत्सव कराते थे
देखिए, दीपोत्सव सांकेतिक भी हो सकता था कि अगर आज दो सौ रुपया लीटर हमको खाने को तेल नहीं मिल रहा, वहां पे हमने देखा उसके बाद में दीपोत्सव दीपोत्सव सांकेतिक ही हुआ, सांकेतिक ही हुआ।
और सैफई महोत्सव सांकेतिक नहीं हो सकता था, वो दरअसल जरूरी था।
दीपोत्सव जो हुआ वहां पे हमने देखा दीपोत्सव
आप अगर आलिया भट्ट को, ऐश्वर्या राय को, बड़े-बड़े बॉलीवुड स्टार्स को यहाँ बुलाकर लाखों करोड़ों ना देकर आप उनको जनता को दे देते। आपने जैसा कहा, आपके पास तो बढ़िया प्लान भी है।
जनता को दिया ना, मैं कब मना कर रहा हूँ?
कैसे दिया सैफई महोत्सव कराकर कैसे दिया?
कहाँ मैंने आपको बताया सैफई महोत्सव में बहुत तरह के कई सारी व्यवस्थाएं रहती थी, कई सारी ऐसी योजनाएं रहती थी। यहाँ पे इतने साथी बैठे हैं, आप पूछ लीजिए, किसी ने सैफई, किसी ने किसी ने किसी ने किसी ने किसी ने वहां पर ये किसी ने किसी न किसी ने कोई ना कोई मोटरसाइकिल या किसी न किसी को लाभान्वित हुआ होगा।
पदम से पदम श्री तो नहीं दिया बॉलीवुड कलाकार को। सैफई
एक देश की नायिकाओं की आप बात कर रहे हो, जो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं भाई साहब, वर्तमान सरकार ने उसे परम पद्मश्री दिया।
ठीक कह रहे हैं भाई साहब, भाई भाई हैं आप, बस दिखावे के लिए दिखा रहे हैं। हाँ
अरे तो भाई क्यों नहीं है भाई? अगर किसी राजनीतिक दल में है तो आप भी बीजेपी वाला काम कर रहे हो, आप भी बीजेपी हो रहे हो कि हिंदू मुस्लिम कर दो, बांट दो लोगों को, और क्या कर रहे हो?
नहीं नहीं, बांटने वाली बात नहीं कर रहा हूं मैं, आप बात बताइए सीधे।
नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ ना, उसे कंगना रनौत को पद्मश्री दिया गया। उस कंगना रनौत ने ये कहा कि जो आज़ादी हमें चौदह से पहले मिली वो झूठी आज़ादी थी, देश के नायकों का बलिदान उसके लिए सिर्फ इतना सा है। आपके लिए वो मसला नहीं है, आपके लिए ये मसला है कि
नहीं आप देखिए, वो आजादी उस मैटर पर जाएंगे फिर आपको वो जिन्ना के मैटर पर घेर देंगे।
हाँ तो इसमें क्या क्या गलत है,
आप जिन्ना को बराबर समझते हैं? अच्छा, आप गांधी और जिन्ना को बराबर समझते हैं?
इसमें गलत क्या है? आज़ादी से पहले सुन तो लीजिए, आप अपनी बात मत डालिए ना।
गांधी और जिन्ना को बराबर समझते हैं?
देखिए, जिन्ना और नेहरू ये या गांधी जी आज़ादी से पहले तो ये सब देश के नायक ही हैं, सबने अंग्रेजों से बराबर।
जिन्ना इस देश के नायक हैं, जिन्ना इस देश के नायक हैं।
आज़ादी से पहले, आज़ादी से पहले जिन, तो आप बोलने दोगे तब तो क्लियर करूंगा।
नहीं आप मुझे ये क्लियर करिए, जिन्ना इस देश के नायक हैं?
आज़ादी से पहले मोहम्मद अली जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू जी, महात्मा गांधी जी, इन सब ने देश की आज़ादी के लिए संघर्ष किया। उसके बाद में जो ये वर्तमान सरकार आज के टाइम में है, लिखित में सावरकर ने कितनी बार माफी मांगी ब्रिटिश हुकूमत से? किससे छुपाया? आप मुझे बताओ ना।
जिन्ना, जिन्ना ने इस देश की आजादी के लिए आंदोलन किया, जिन्ना इस देश के नायक हैं, ऐसा समाजवादी पार्टी का कहना है।
नहीं, सा, सावरकर नायक है, सावरकर नायक है,
जिन्ना ने इस देश की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी, सावरकर का विषय नहीं, जिन्ना इस देश के लिए लड़ाई लड़ी आजादी के लिए, वो इस देश के नायक हैं, ऐसा समाजवादी पार्टी का कहना है।
नाथूराम गोडसे देश के नायक हैं।
आप क्यों नहीं बोल पा रहे जिन्ना इस देश के नायक हैं?
अरे आप क्यों नहीं, आप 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 अरे जिन्ना
जिन्ना इस देश के नायक कैसे हो सकते हैं? टू नेशन थ्योरी लेकर देश को तोड़ने वाले वो इस देश के नायक कैसे हो सकते हैं?
नहीं नहीं, इधर आइए।
जिसने इस देश को तोड़ा उसको आप इस देश का नायक कैसे बता रहे हैं?
हाँ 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी आपने बात कही। आप टू नेशन थ्योरी की बात सिर्फ जिन्ना पे होगी, गोडसे पे नहीं होगी।
नहीं, जिन्ना का जिक्र की जरूरत क्या है? जिन्ना के जिक्र की जरूरत क्या है? क्या पाकिस्तान में गांधी का जिक्र होता है?
अगर किसी ने अगर किसी ने देश की आज़ादी में पहले काम किया और कोई किसी चर्चा में उसका नाम आया तो इसमें इतना बड़ा विरोध क्या है? गोडसे ने क्या गोली महात्मा गांधी को नहीं मारी?
ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो कह रहे हैं कि देश के लिए उन्होंने आजादी की लड़ाई लड़ी, देश के नायक हैं, ये समाजवादी पार्टी का कहना है। ठीक है,
देश की आज़ादी जब हुई तब जिन्ना, नेहरू, गांधी जी सब लोग साथ में लड़ाई लड़ी। जिन्ना जी ने पाकिस्तान,
तो आपकी सरकार आएगी तो आप तो हर जगह पोस्टर टंगवा देंगे जिन्ना के, क्योंकि वो आजादी की लड़ाई लड़ी, आपके नायक है।
ये आप कह रहे हो ना, मैं थोड़ी कह रहा हूँ।
आपने कहा कि वो देश की आजादी लड़ाई लड़ी और नायक है।
मैं क्या कह रहा हूँ? मैं तो ये कह रहा हूँ देश आज़ाद होने से पहले जो लड़ाई लड़ने वाले लोग थे उनमें नेहरू, अशफाक उल्लाह खां, भगत सिंह, मोहम्मद अली जिन्ना, ये सारे लोग थे। यही तो
जिन्ना की जरूरत क्या है? जिन्ना के जिक्र की जरूरत क्या है?
क्यों? अगर कोई इतिहास नहीं, एक बात नहीं नहीं, वो, वो उसके लिए कंगना रनौत के लिए नायकों की कमी थी।
हमारे पास क्या नायकों की कमी है? हमारे पास नायकों की कमी है?
कंगना रनौत को नरेंद्र मोदी नायक दिखता है।
पाकिस्तान में, पाकिस्तान में भगत सिंह की बात नहीं होती, पाकिस्तान में गांधी की नाम ने बात नहीं होती, पाकिस्तान में बात नहीं होती।
कंगना कंगना रनौत को अरे सुनिए आप, कंगना कंगना
आप भारत में जिन्ना के नाम का जिक्र क्यों कर रहे हैं?
कंगना रनौत को भगत सिंह नहीं दिखाई देता, भगत सिंह उसे छोटा लगता है, नरेंद्र मोदी उसे बड़ा लगता है।
आप कंगना रनौत के बराबर हैं, अखिलेश यादव कंगना रनौत बराबर मानते हैं आप कि कोई भी अनर्गल बयानबाजी होगी, आप ही कह रहे हैं।
नरेंद्र कौन मान रहा है? कौन मान रहा है? आप कह रहे हैं महाराज, मैं क्या कह रहा हूं? मैं तो ये कह रहा हूं कि कंगना रनौत नरेंद्र मोदी,
मैं आपको जिन्ना के बयान पर टोक रहा हूं तो आप कंगना रनावत के बयान पर जा रहे हैं।
मैं मैं देखिए कंगना की बात को आप अभी आपने बात करी कि टू नेशन थ्योरी की, आपने टू नेशन थ्योरी की बात करी ना, तो वो गोडसे पे लागू नहीं होती।
कंगना के हम्म,
वो इन पे सावरकर पे लागू नहीं होती।
कंगना रनावत अनर्गल बयानबाजी कर रही है, उनको करने दीजिए, उससे क्या मैटर है यहाँ पर?
वो कंगना रनौत
मैं आपकी बात कर रहा हूँ, आपकी पार्टी जिन्ना को नायक बता रही है, ये समझ रहे हैं आप?
मैटर क्यों नहीं है? आप एक बात बताइए।
ये एक भी बार ये मुद्दा है, ये मुद्दा है, क्योंकि इससे जो है दरअसल पोलराइजेशन होता है, तो इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। ये कह रहे हैं कि जिन्ना ने इस देश की आजादी लड़ी, वो इस देश के नायक थे। बीजेपी ये बोल रही है कि ये जिन्ना का नाम दरअसल इसलिए ले रहे हैं ताकि एक वर्ग विशेष को प्रभावित कर सके, उनका वोट ले सके।
इस देश के टुकड़े करने वाला व्यक्ति कभी इस देश का नायक नहीं हो सकता। हम अपने राजनीतिक स्वार्थ में किसी व्यक्ति की कोई यदि टिप्पणी कर देते हैं, और मुझे लगता है जहां महंगाई जैसे और जहां किसानी के, जहां शिक्षा के बहुत बड़े मुद्दे हों, तो मुझे लगता है कि कोई ना कोई ऐसा जिन्न तो निकालना पड़ेगा जिससे पोलराइजेशन हो, क्योंकि अगर बीजेपी ने कुछ किया होता तो मुझे लगता है ना जिन्ना को पकड़ने की जरूरत है, ना जिन्ना को छोड़ने की आवश्यकता है, फिर हम अपने मुद्दों के साथ जाते। लेकिन अगर समाजवादी पार्टी को लगता है कि जिन्ना नायक है, तो मुझे लगता है कि फिर यहाँ सपा अपना बहुत बड़ा नुकसान इसलिए कर लेगी कि जो देश के टुकड़े करने वाला व्यक्ति इस देश का नायक कभी नहीं हो सकता, और इस देश का अंतिम व्यक्ति जो न्यूनतम शिक्षा या शिक्षा से जुड़ा व्यक्ति है या जो अनपढ़ है, वो भी जानता है कि कोई भी व्यक्ति जो देश को तोड़ता है वो कभी किसी का नायक नहीं हो सकता।
बस यही, यही बस यही मेरा कमेंट था, यही मेरे को थोड़ा राइटियस कमेंट लेना था। हाँ जी बताइए।
देखिए, मेरा कहना इतना है कि जिन्ना भी खलनायक है, सावरकर भी खलनायक है, गोडसे भी खलनायक है, और आरएसएस जिन्होंने मुखबरी करी 1925 में बनने के बाद से लेकर सैंतालीस तक, वो भी खलनायक है और उन्हीं मुखबिरों की सरकार आज चल रही है और ये भी खलनायक है, ये पूंजीपतियों के गुलाम। आप अभी कह रहे थे कोई हमारे सज्जन जी कि कड़ुआ तेल का इंग्लैंड से आता है, क्यों महंगा है? तो मैं बताता हूँ कि कड़ुआ तेल इसलिए महंगा है क्योंकि अडानी की फैक्ट्रियाँ जो है कड़ुए तेल की और रिफाइंड की ज़्यादातर हैं, बावर्ची ले लो, फॉर्चूनर ले लो, तो इसलिए ये महंगाई है क्योंकि ये गुलाम है।
ठीक है, ठीक है। कहीं पर भी आप कितना भी करते रहिए, कितना भी ढोल पीटते रहिए, कितने भी अलग अलग मुद्दों पर, राष्ट्रीय स्तर के, प्रदेश स्तर के मुद्दों पर बात करते रहिए, लेकिन घूम फिरकर जो असली मुद्दा है, जनता महंगाई बेरोजगारी पर आपको लपेट लेती है बार बार। आप कितना भी इधर उधर घूम कर आइए, लेकिन महंगाई बेरोजगारी पर जो सवाल है वो यूं ही जारी रहेगा। इसको लेकर आप बहुत बुरे घिर रहे हैं।
आपको पहले भी बताया मैंने, बेरोजगारी का तो एक मुद्दा बना लिया है।
बेरोजगारी मुद्दा बना लिया, मुद्दा नहीं है आपकी नजर में।
बेरोज हमारी सरकार ने आंकड़े कहते हैं, आंकड़े
आंकड़े तो गुलाबी हैं, वो फाइलें दबावी हैं, चलिए वो छोड़िए। आप ये बताइए कि आपको, आपको लगता है कि बेरोजगारी कोई मुद्दा नहीं है?
नहीं नहीं रोजगार दिया है हमारी सरकार ने, आंकड़े हैं, लाखों लोगों को रोजगार दिया है। और रोज आप
जो युवा पूरे दिन भटकता है बेरोजगारी का चोला ओढ़कर, वो इन आंकड़ों का क्या करेगा? इन आंकड़ों को चाटेगा, चूमेगा, बिछा के सोएगा, करेगा क्या?
आप देखिए, आप कितनी हमने अरबों खरबों रुपए बेरोजगारों को योजनाओं में बैंकों से दिलवाए।
पहुंचे नहीं, पहुंचे नहीं आपके,
अरे आंकड़े हैं पहुंचे बेरो, अरे प्रधानमंत्री रोजगार नहीं नहीं मुख्यमंत्री रोजगार योजना हो, सभी कई योजना हैं।
पहुंचे नहीं है, पहुंचे नहीं है।
आप बैंकों से आंकड़े हैं हमारे
योजनाएं फाइलों में दबी हुई हैं, जमीन पर क्या है, जमीन पर क्या है?
प्लांट चल रहे हैं लोगों के, पैसा मिला है।
अरे मैं तत्काल का आंकड़ा बता रहा हूँ, कहाँ गया
चलिए ठीक है, आप आंकड़ा, ठीक है, आंकड़े काउंटर कर रहे हैं आपके लिए। हाँ बताइए।
मैं सभी साथियों से, आप लोगों को जरूरी लोग हैं, एंड्रॉयड खोल लीजिए। मैं अपने मेधावत भाई को भी रिक्वेस्ट करूंगा, चले जाने दीजिए, कोई बात नहीं।
अब आप देखिए कहाँ से लोगों को दें सुविधाएं प्रोवाइड, कहाँ से कराएं भाजपा वाले। अभी आप एक मुख्य सचिव विभागीय परिवहन का निकालिए, 2000 बसें मोदी के कार्यक्रम के लिए अलॉट कराई हैं सरकारी पैसे से। वो पैसा सरकार को लगना चाहिए या जनता के लिए होना चाहिए? बताइए आप लोग किसको लगना चाहिए? जनता के लिए लगा दी, सरकार के लिए। और आईएएस अधिकारी ने ऑर्डर कर दिया कि सुल्तानपुर और उन जनपदों से 70 और 30% बसें मोदी के कार्यक्रम के लिए लगाई जाएंगी। इस तरह से लुटा रहे हैं पैसा, ये लुटवा ही है पैसा,
ठीक है, ठीक है, ये कह रहे हैं कि मोदी के कार्यक्रम के लिए, योगी जी के कार्यक्रम के लिए दरअसल जनता के टैक्स पेयर्स के जो पैसे हैं उनका इस्तेमाल किया जा रहा है।
टैक्स का पैसा है, जनता को लुटा रहे हैं।
ये पहला सवाल है। इसके अलावा जो दूसरा सवाल है वो समाजवादी पार्टी के हमारे साथी ने आपसे पूछा था, कस्टोडियल डेथ्स जो हैं लगातार यूं ही कब तक जारी रहेंगी और कब तक हम लोग देखते रहेंगे?
2000 बसें
ये एक प्रमुख मुद्दा है कि आप ठोकों की जो नीति अपना रहे हैं, ये दरअसल ठोकों की जो नीति है उस पर बीजेपी कितनी भी अपनी पीठ थपथपा ले, लेकिन आप कानून से ऊपर नहीं हो सकते। हर चीज के लिए कानून व्यवस्था है, उसमें कुछ खामियां हो सकती है, लेकिन व्यवस्था है। अगर आप ठोकने की नीति अपनाएंगे तो फिर बहुत सारे ऐसे लोगों की भी हत्याएं हो जाएंगी जो हम लोगों ने देखा है कि हमने गोरखपुर में नहीं देखा, कि कानपुर में नहीं देखा, कहाँ नहीं देखा। तो अब ये बताइए, कासगंज का जो मसला है उसको लेकर ये बार मुद्दा जो है दोबारा गर्म है और ऐसे में समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव जी, उन्होंने कहा है कि लखीमपुर खीरी की जो जीप है उसी पर आपकी हार का दिवाला निकलेगा।
ऐसा अभी भाई ने कहा कि रैली में गाड़ियां दी, भाई को शायद जानकारी न हो, वो रैलियां सरकारी थी और हमेशा जब सरकारी रैली होती है
अच्छा, सरकारी रैली होती है तो टैक्स पेयर के पैसे से भीड़ बुलाई जाती है।
आप उसमें लाभार्थी
नहीं नहीं, सरकारी नहीं, एक बात आइएगा, सरकारी रैली है तो मेरी जेब का पैसा उस बस में क्यों लगेगा? सरकारी रैली है तो मेरी जेब के पैसे से वहां तैयारियां क्यों होगी? वो बीजेपी पार्टी का भी तो कार्यक्रम है।
नहीं, लाभार्थी भी बुलाए जाते हैं। एटा में भी प्रोग्राम हुए, मुख्यमंत्री आए, जो लाभार्थी है जिनको सरकार योजना में लाभ पहुंचा रही है उन सबको बुलाया।
भीड़ की चमक दिखाने के लिए जनता के पैसों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
नहीं नहीं, वो बीजेपी की रैली नहीं थी, वो सरकारी प्रोग्राम होते हैं, लाभार्थियों को बुलाया जाता है। जब
इवेंट मैनेजमेंट किया जाता है, भारी भरकम तस्वीरें दिखाई जाती है, इसके लिए
प्रधानमंत्री हो चाहे मुख्यमंत्री जी का प्रोग्राम हो, एटा में भी कई प्रोग्राम हुए मुख्यमंत्री जी के।
वैसे ही जनता के पैसे उड़ाए जाएंगे ताकि तस्वीरें बड़ी दिख सके।
यह यह बीजेपी का एजेंडा नहीं था, बीजेपी का प्रोग्राम नहीं है, सरकारी प्रोग्राम होते हैं, उसको सरकार करती है।
ठीक है, चलिए अब आप उस पर बताइएगा, कस्टोडियल डेथ्स को लेकर जो समाजवादी पार्टी के नेता ने सवाल किया था उस पर जवाब दीजिएगा,
यह पहली ऐसी सरकार है बीजेपी की,
जिसमें इतनी ज्यादा डेथ्स होती है कस्टोडियल। हाँ,
तो उससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़्यादा हुई है, पर यह पहली सरकार है जो बिल्कुल कानून के दायरे में चलती है। देखिए आप, मंत्री जी का बेटा था, गलती थी, जेल में डाल दिया।
अरे जब कोतवाल बैठे हुए हैं बाहर तो उसी के सामने रिपोर्ट लिखाए का क्या फायदा? जब पिता मंत्री हैं, पिता मंत्री हैं, पिता ने अपना पद तो छोड़ा नहीं है, तो उसके सामने अगर कोतवाल घर पे जांच करने आएगा तो पहले सलाम करेगा।
आप कैसे कह सकते हैं कि जांच निष्पक्ष हो जाएगी जब पिता मंत्री रहेगा, बेटे के ऊपर कुछ भी करा लीजिए आप, कैसे जांच निष्पक्ष हो सकती है? इस पर तो हाईकोर्ट ने भी आपको लताड़ लगाई है।
जांच तो निष्पक्ष हो रही तभी तो जेल में, निष्पक्ष नहीं होती जेल में कैसे होती?
ये लगातार पूरा विपक्ष आपको घेर रहा है कि उनके पिता जब मंत्री हैं तो फिर कैसे गृह राज्य मंत्री उनके पिता तो कैसे हो पाएगा?
उनको पहले हटा दिया जाए तब
निष्पक्ष जांच हो रही है,
तो हटाइए, निष्पक्ष जांच हो जाएगी।
निष्पक्ष जाँच, निष्पक्ष, तब निष्पक्ष जांच होगी।
नेक्स्ट बिना उनके रहते हुए पिता
उनके रहते हुए निष्पक्ष जांच कैसे होगी? उनके रहते हुए निष्पक्ष जांच कैसे हो सकती है? उनके रहते हुए निष्पक्ष जांच कैसे हो सकती है बताइए।
निष्पक्ष हो रही है, निष्पक्ष जांच हो रही है।
अरे आपके बोलने से नहीं, विपक्ष के साथ साथ जनता भी आपको घेर रही है कि निष्पक्ष जांच कैसे हो जाएगी।
हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट देख रहा है, हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट की निगरानी।
हाईकोर्ट ने तो आपको लताड़ लगा दी, हाईकोर्ट ने तो आपको लताड़ लगाई है कि एक जांच गड़बड़ लग रही है कुछ,
नहीं नहीं, गड़बड़ नहीं है, बिल्कुल निष्पक्ष जांच हो रही है।
मतलब नहीं हटाया जाएगा, गृह राज्य मंत्री जो है उनको नहीं हटाया जाएगा, बेटे पर कोई आरोप लग जाए, किसी भी तरीके का आरोप लग जाए।
हाँ, तो फिर अपराधियों को शरण दी जाएगी।
उसमें मंत्री जी का कोई रोल नहीं है ना कहीं गलती है मंत्री जी।
आप कितना भी बड़ा अपराध कराइए, भाजपा शासन में अपराधियों को शरण दी जाएगी।
ठीक है, मंत्री जी का रोल नहीं है, ठीक है। हम्म।
कितना भी बड़ा अपराध कराइए, आप मंत्री के भाई बेटे पुत्र पुत्री हैं, आप संरक्षित रूप से रहिए, आपको कोई जांच नहीं की जाएगी। अमिताभ ठाकुर नाम का आईपीएस है, उसको धक्का मार के ले जाएगी पुलिस, और उनके लिए सीधे गेस्ट हाउस में वार्ताएं चलेंगी,
नेता जी से पूछ लेता हूँ, वो कह रहे हैं कि जो उनके गृह राज्य मंत्री है लखीमपुर खीरी को लेकर, वो कह रहे हैं कि गृह राज्य मंत्री जो उनको हटाया नहीं जाएगा, जांच तो चल रही है।
देखिए हम बता दें आपको, जांच की विषय जो है लखीमपुर खीरी हो, हाथरस हो, अभी ताज़ा ताज़ा हमारा ये कांड हुआ है कासगंज का, जो हमारी पार्टी ने कल ज्ञापन भी दिया है, पर पीड़ित परिवार से मिले, एसएसपी से मिल के आए हैं। ढाई फुट की ऊंचाई से कोई फांसी लगा सकता है? नहीं लगा सकता। अब जांच होती है, जांच में डाल दिया है इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने और निकम्मे अधिकारियों ने। ये इसमें बाकी में सच्ची जांच होती है तो उन्हें सजा मिलनी चाहिए। ढाई फुट की ऊंचाई से फांसी नहीं लग सकती है। और ये निकम्मी सरकार जो है भारतीय जनता पार्टी की, जो भी इसमें दोषी है पुलिस वाले, उनको साफ बचा लेगी। ये बिल्कुल
स्क्रिप्ट बदल दी जाएगी सर, स्क्रिप्ट
तो स्क्रिप्टिंग का काम जो है दरअसल, और इस बार स्क्रिप्ट आपको नहीं लगता कि गड़बड़ लग रही है?
बिल्कुल
इस बार अगर छठी सातवीं क्लास का बालक भी होगा तो वो भी आपको बता देगा कि ढाई फुट से साढ़े पांच फीट का लड़का कैसे फांसी लगाएगा और कैसे ही लग पाएगी, ये तो हर कोई बता देगा। तो ये स्क्रिप्टिंग इस बार गड़बड़ नहीं होगी? हर बार तो चलिए चल जाती थी, इस बार स्क्रिप्टिंग कुछ गड़बड़ा गई आपकी।
एफआईआर दर्ज हुई है, उसमें जांच चल रही है, जो भी दोषी होंगे उनको सजा मिलेगी।
आपके पास सिर्फ जांच है, चाहे लोग मरते रहे, लोग पिटते रहे, आपके पास सिर्फ जांच है। क्या कह रहे हैं आप?
जी।
नहीं, ये देखिए अज्ञात को क्या,
चंद्रशेखर आजाद भीम आर्मी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और हम कल एसएसपी से मिले थे।
अज्ञात में करवा दी,
कल दूसरी तहरीर गई है, उस पर आश्वासन कासगंज कासगंज एसएसपी ने आश्वासन दे दिया है भाई यार भारतीय जनता पार्टी।
पहले भाजपा वालों ने अज्ञात में करवा दिया था।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, वो कह रहे हैं जांच हो रही है, लेकिन इसको लेकर आप कुछ और बताना चाहते हैं। जी
ये ऐसा हुआ था कि कल माननीय हमारे जो चीफ थे चंद्रशेखर आज़ाद जी, वो आए थे, उनके साथ हम लोग भी पहुंचे थे, तो पीड़ित परिवार से भी मिले थे। वहाँ से उस पीड़ित परिवार को लेके हम सीधे एसएसपी ऑफिस गए थे, वहाँ पे ऑफिस पे नहीं मिले थे, तो फिर हम उनके आवास पर हमने उनको जाके वहाँ से उन पे बातचीत की, तो तुरंत ही उनके खिलाफ जो एक एफआईआर जो नहीं हुई थी, उसी टाइम एफआईआर हुई है, इससे पहले कोई एफआईआर नहीं हुई थी।
ठीक है, चलिए, तो एफआईआर जो है ये कह रहे हैं कि जब प्रसपा और जब आपकी पार्टी जब वहां पर पहुंची तब जाकर एफआईआर हुई है। इससे पहले मामले को लगातार दबाने की कोशिश की जा रही थी क्योंकि कस्टोडियल डेथ थी। इसी तरीके से आप शूट आउट करते रहेंगे, इसी तरीके से गोली चलवाते रहेंगे। गाजियाबाद का भी एक मामला है, जी बिल्कुल आ रहा हूं, आप पर आ रहा हूं। गाजियाबाद का एक मामला है जहां पर सात जो लूट करने वाले लोग हैं उनको पकड़ा गया और सबके एक ही जगह पर पैर पर घुटने के नीचे गोली थी, सबके एक ही जगह पर। और इसको लेकर पता चलता है कि बीजेपी के जो विधायक हैं नंद किशोर गुर्जर जी हैं, वो वहां पहुंचते हैं, उनको इनाम देते हैं और पुलिस की पीठ थपथपाते हैं। तो पुलिस अगर इसी तरीके से गोली चलाती रहेगी, इसी तरीके से शूट आउट करती रहेगी और लगातार पीठ थपथपाती जाती रहेगी, तो फिर कस्टोडियल डेथ्स तो होंगी। फिर ढाई फीट की ऊंचाई की टोटी पर साढ़े पांच फीट का लड़का तो लटकेगा ही। आपको नहीं लग रहा कि गलत जा रहा है ट्रैक आपका बहुत ज्यादा?
एटा जनपद में कानून व्यवस्था बहुत बिगड़ी हुई थी।
अरे कानून व्यवस्था हम्म।
आज यहाँ कोई कानून व्यवस्था बिगड़ी नहीं हुई है, कोई हो सकता है उसकी जांच होगी। आज आज यहाँ सब आदमी
ठीक है, सब आदमी आप कह रहे हैं कि सब आदमी यहाँ पर बहुत खुश है, खुश खुश नजर आता है। जी बताइए, नाम बताइएगा पहले।
जी, मेरा नाम डीके राजपूत है। मैं बताना चाहूँगा आपको कि मैं अपनी खुद बता दूं, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पे तो हम लोग बहुत बहस कर चुके, केवल एक लोकल स्तर पे हम जनपद की बात करें। मैं भगीपुर का रहने वाला हूं। भगीपुर का प्रधान भाजपा से, जिला पंचायत सदस्य भाजपा से, ब्लॉक प्रमुख भाजपा से, विधायक भाजपा से, सांसद भाजपा से, मुख्यमंत्री भाजपा से, लेकिन आज भी घुटनों तक कीचड़ में सारे गांव के लोग निकलते हैं और यही हाल कमोबेश पूरे जनपद का है। आप कोई भी सड़क जाकर के देख लो, ये गड्ढा मुक्त सड़कों की बात कर रहे हैं, जबकि हकीकत ये है कि हर एक कदम पे गड्ढा है, जो पाँच साल में अभी तक एक गड्ढा नहीं भरा गया है।
तो बदलाव की संभावना आपको आम आदमी पार्टी के साथ दिखी?
बिल्कुल बदलाव की संभावना न केवल आम आदमी पार्टी के साथ है, बल्कि मैं आपसे ये कह सकता हूं कि अगर कोई विकल्प है पूरे इस देश के अंदर, इस प्रदेश के अंदर, तो वो आम आदमी पार्टी है।
ठीक है, प्रदेश का जो विकल्प है वो आम आदमी पार्टी है, ऐसा आपका कहना है। इसको लेकर और भी चर्चा करेंगे, लेकिन इससे पहले एक चीज और जानना चाहूंगा कि इन्होंने अभी एक बहुत छोटी सी बात बताई, लेकिन ये बहुत बड़ी बात भी साबित हो सकती है आपके लिए। इन्होंने कहा सबसे छोटा जो संवैधानिक पद पर जो नेता बैठा है वहां से लेकर इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी तक का नाम ले लिया। इन्होंने कहा इतना सब कुछ है लेकिन घुटनों तक आज भी पानी भरा हुआ है, सड़कों का ये हाल है।
योगी सरकार में हर एक इन भगीपुर ग्राम पंचायत की बात नहीं कर रहा, हर पंचायत में पूरे प्रदेश में जो पहली सरकार थी उनसे लगभग चौगुना छह गुना रुपया आया है और हर गांव में विकास हो रहा। हो सकता है कोई रोड रह गया हो, पर आप गांव में जब
जब भी आपसे कोई बात कहता हूं आपको लगता है, आप कहते हैं कि ठीक है वहां कोई मर गया होगा, आप कहते हैं कि ठीक है वहां कोई डेथ हो गई होगी, किसी सड़क की बात करता हूं आप कहते हैं ठीक है वो सड़क रह गई होगी, वो कह रहे हैं कीचड़ भरा हुआ, आप कह रहे हैं ठीक है वो सड़क रह गई होगी। ये रह कैसे जाएंगे इतनी सारी चीजें?
नहीं, अब पूरा विकास चल रहा है, पूरा पैसा और गांव गांव
विकास कब तक पैदा होगा? विकास कहाँ चल रहा है, कैसे चल रहा है भैया?
अब यहाँ पूरा कुछ यूपी में था ही नहीं, सब सड़कें थी नहीं,
सब खत्म था यूपी में, सब खत्म था।
सब सड़कें टूटी हुई थी।
ठीक है, आप आए तब आप रोशनी लेकर आए। हाँ,
समाजवादी पार्टी की सरकार में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर थे, नेता थे, उनका बिछाया हुआ जाल आज भी सड़कों का वही चल रहा है। कहते पहले थे ही नहीं, पहले तो सब कुछ था, अब कुछ नहीं है। पौने पाँच साल की सरकार हो गई भारतीय जनता पार्टी की, एक सड़क ये बताएं नहीं डली हो। सीवर लाइन आप देख लीजिए, एटा की खुद ही पड़ी हुई है, बुरा हाल कर दिया है। हमारे हिंदू भाइयों की डेड बॉडी जब भूतरसुर जाती है, कब्रिस्तान जाती है मुसलमान की, तो वो नरक बना दिया है। वहाँ से डेड बॉडी तक जमीन पर गिरी है पानी में। इनसे पूछिए भारतीय जनता पार्टी के।
तो व्यवस्था का जो दरअसल जो आईना है वो आपको दिखाया जा रहा है बार बार, आप समझने की कोशिश जो है वो दरअसल थोड़ी कम कर रहे हैं। जी,
सीवर लाइन जो है एटा में महा घोटाला है, इसकी तमाम शिकायत हो चुकी है और ये बार बार सड़कें बैठ रही हैं, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हो रहा है। और सीवर लाइन की अगर जांच ठीक से हो जाए तो ये सारे जेल में होंगे।
तीन दशक से जो फुलवारी है आपकी सत्ता की वो तो यहाँ खिली नहीं, तो इस बार आपको क्या लग रहा है कि कौन से मुद्दे हैं जिसको लेकर आपको थोड़ी सी आशा है?
देखिए सारे मुद्दे हैं यहाँ, पब्लिक इतनी परेशान है, चाहे महंगाई हो, बेरोजगारी हो, सड़कें हो, शिक्षा हो, कुछ काम ही नहीं किया जा रहा। दूसरा लॉ एंड ऑर्डर तो इतना ख़राब है कि अगर आप थाने जा रहे हैं,
तो उसको लेकर तो सपा कह रही है कि हम आएंगे करवा देंगे,
सपा तो आएगी तो तुम्हें मालूम है, सपा केशव मौर्य भी कह रहे थे उस दिन कि वहाँ तो हर गुंडा बैठा होता है जिस पर सपा का झंडा लगा होता है, तो वो बात एकदम सही है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि कांग्रेस ही है जो ना किसी जाति की ना किसी धर्म की पार्टी है, वो सबकी पार्टी है और वही कुछ कर सकती है, वही कुछ करेगी।
लेकिन लोग इसको एक्सेप्ट क्यों नहीं कर पा रहे? आप कह रहे हैं कि आम आदमी जो कांग्रेस है वही सबकी पार्टी है, लेकिन लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे आपको।
नहीं, लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं बाकायदा।
आप धीरे धीरे करना शुरू कर दिया, ठीक है, लोगों ने एक्सेप्ट करना करना धीरे धीरे शुरू कर दिया। आप कांग्रेस को लेकर क्या कह रहे थे?
मैं ये कह रहा था, जो ये कांग्रेस की चर्चा कर रहे हैं, अगर आज भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में या किसी प्रदेश में शासन कर रही है तो उसकी मूल कारण कांग्रेस ही है। अगर कांग्रेस शासन में जो स्थिति हुई थी, आज जो हम लोगों के सामने एक नया दल बैठा।
आप थोड़ा सा नाराज हो जाएंगे, लेकिन ये बताइए कि आप भी तो उनके साथ ही चुनाव लड़ चुके हैं,
हाँ, तो राजनीति में नरेंद्र मोदी भी तो महबूबा मुफ्ती के साथ में कश्मीर में सरकार बनाई थी, बनाई थी कि नहीं?
इसलिए आप इनके साथ लड़ लिए थे, ठीक है, घोटाला करते हैं ठीक है, लेकिन लड़ लेते हैं साथ में।
नहीं सुनिए तो, अगर अच्छे होते तो आज भी तो साथ होते ना। देखिए, जो ये आज आपके सामने आम आदमी पार्टी बैठी है भी कांग्रेस की वजह से हुआ है। एक राज्य, एक दिल्ली जैसे राज्य में या देश में जहां जहां कांग्रेस है वहां वहां भारतीय जनता पार्टी बड़ी है। uttar pradesh में सिर्फ समाजवादी पार्टी ही विकल्प है लोगों के पास में। ये लोग अच्छे से जान गए हैं, चाहे रोटी का सवाल हो, चाहे रोजी का सवाल हो, चाहे स्वास्थ्य सेवाओं का सवाल हो, चाहे रोजगार का सवाल हो, या व्यापार का सवाल हो, किसान का सवाल हो, छात्रों का सवाल हो, महिलाओं का सवाल हो, समाजवादी पार्टी ही विकल्प है।
हर चीज समाजवादी पार्टी, ठीक है, समाजवादी पार्टी ही विकल्प है, लेकिन उस विकल्प में प्रसपा जो है आसपास तो नजर आ रही है, लेकिन उस विकल्प के साथ नजर नहीं आती।
आप पत्रकार भाई हैं, आप ये बताओ अब तक जितनी सरकारें आती रही हैं जाती रही हैं, लेकिन इस बीजेपी में कोई भी खुश क्यों नहीं और को इतनी परेशानी या भुखमरी आई है तो बीजेपी में क्यों आई है? आप बताइए आज दिन तक।
ठीक है, ये जो ठीक है,
पढ़ाई में, लिखाई में, हर चीज़ में। मान लो अभी जो कोरोना चल रहा है, क्या है किसान
नहीं ये तो सब ठीक है, लेकिन अगर आप सत्ता में वापसी करने की कोशिश करें, अगर आप आने की कोशिश करें, तो किसके साथ आने की कोशिश करना चाह रहे हैं आप?
नहीं, हम तो अपनी पार्टी के साथ हैं, प्रसपा में हमारे अध्यक्ष जी जो कहेंगे उन्हीं के साथ रहेंगे।
ठीक है, आप अकेले ही जो है अपना सायरन जो बजाना चाहते हैं। ठीक है, आप बताइए।
देखो, जो ये बात कह रहे हैं दल के, हम आ रहे हैं, ऐसे आ रहे हैं, जो ख्याली पुलाव बना रहे हैं, पका रहे हैं, बिना माननीय शिवपाल सिंह यादव जी के 2022 में जो लोग ख्वाब ना देखें कि हम सरकार में आ जाएंगे।
ठीक है, आपने इशारों इशारों में इनकी बात कर दी। आप कह रहे हैं कि किंग मेकर हम हैं, हमको साथ लेकर चलो, वरना सिर्फ ख्याली पुलाव है।
माननीय शिवपाल सिंह यादव 2022 के सरकार के
ये आप ही के लिए कह रहे हैं, आप ही के लिए कह रहे हैं कि ख्याली पुलाव मत पकाइए, अगर हमारी चाबी नहीं लगेगी तो आपका घोड़ा नहीं दौड़ेगा। ये कह रहे हैं कि हम किंग मेकर हैं।
देखिए, समाजवादी पार्टी के हम कार्यकर्ता हैं और हमारे मुखिया राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने सीधा कह रखा है कि चाचा का पूरा सम्मान है। अब गठबंधन होता है नहीं होता है, आम आदमी पार्टी से होता है या अन्य महान दल से होता है, किससे नहीं होता है, ये फैसला मुखिया का है।
ठीक है, ये कह रहे हैं कि अगर नहीं हुआ तो आप नहीं आ पाएंगे, तो ख्याली पुलाव है फिर।
आप जानते हैं हमसे बेहतर स्थिति, हम क्या बताएं, ख्याली पुलाव है या क्या है, आप हमसे बेहतर जानते हैं क्या स्थिति रहने वाली है।
सामाजिक परिवर्तन रथ यात्रा ने हवा निकाल दी है चारों तरफ uttar pradesh में देखने को मिल रहा हुआ।
ठीक है, तो आप इनकी हवा निकाल रहे हैं दरअसल, आप बीजेपी की हवा नहीं निकाल रहे, आप इनकी हवा निकाल रहे हैं, आप बताना चाह रहे हैं।
2022 में सरकार
हाँ
अच्छा, जिस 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 यात्रा की ये बात कर रहे हैं, उसके उस वो यात्रा सबने देखी, वहाँ कुर्सियाँ खाली पड़ी रहीं, कोई वहाँ पे बैठने नहीं आया।
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी ला रही है।
और जो जितना काफिला इनका यहाँ पे था उतना समाजवादी पार्टी के यूथ के एक साथी के साथ में होता है। और हमारा किसी से भी वैमनस्य नहीं है, सारे राजनीतिक दल हैं, सबकी अपनी विचारधारा है।
एटा के एटा एटा के पत्रकार और जो सभी दल के मेरे भाई बैठे हुए हैं जिम्मेदार, जानते हैं प्रगतिशील पार्टी कहाँ पे एटा समाजवादी पार्टी कहाँ है और अन्य दल।
ठीक है, क्या कह रहे हैं? ठीक है, देखिए थोड़ी देर और थोड़ी देर अगर टुकड़ीबाजी हो गई तो दोनों आपस में ही लड़ जाएंगे। आप दोनों एक दूसरे की हवा निकालने की कोशिश कर रहे हैं।
प्रगतिशील पार्टी जिंदाबाद है, जिंदाबाद रहेगी, दिखाई दे रही है सबको पूरे जनपद में।
अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी एक बात कही थी कि अभी जिला पंचायत चुनाव निकला है, 25 सदस्य समाजवादी पार्टी के जीते,
दो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के लड़े, छह में लड़े थे, दो
दो,
प्रत्याशी नहीं थे लड़ाने के लिए,
लड़े थे, दो
हाँ
प्रसपा पे प्रत्याशी नहीं थे पूरी जिला पंचायत पे लड़ाने के लिए।
दो लड़े थे, दो छह महीने में संगठन तैयार हुआ, दो प्रत्याशी जीते हमारे।
ठीक है, आप मंद मंद जो मुस्कुरा रहे हैं दरअसल आप सब समझ रहे हैं, आप समझ रहे हैं कि आपस में ही लड़ जाएंगे, आपस में एक दूसरे की जो नाव है वो तोड़ देंगे और बह जाएंगे।
बीजेपी की पूर्ण बहुमत से सरकार आ रही है, चाहे गठबंधन से लड़े चाहे साथ लड़े, इससे हम तो।
ये तो हर नेता की रटी रटाई स्पीच है कि हमारी पूर्ण बहुमत से सरकार आ रही है, पूर्ण बहुमत से सरकार आ रही है, लेकिन जो आपके सामने मुद्दे एक एक आदमी यहां पर रख देगा, महंगाई, बेरोजगारी सबसे कीवर्ड टॉपिक है, हीटेड टॉपिक है, इनको लेकर आपकी जो आप बोलते हैं ना कि पूर्ण बहुमत से सरकार आ रही है, इस पर पूर्ण विराम भी लग सकता है।
ऐसा है, लोग पार्टी के सब पदाधिकारी लोग हैं।
आप जनता नहीं समझते किसी को भी।
नहीं, जनता से आप बात करिए जाके,
जनता से बात करी तो वो कह रही है कि मैं बेरोजगारी से परेशान हूँ, वो कह रहा है कि मैं महंगाई से परेशान हूँ, वो कह रहा है कि ये जो कस्टोडियल डेथ्स हो रही है इससे लोगों को डर लगने लगा है, कब आप रात के बारह बजे किसके कमरे में घुसकर किसको मरवा दें।
कोई डर नहीं है, ये तो हो जाती है घटना है। पर
हो जाती है। वाह, किसी के घर का चिराग मिट गया, किसी का किसी के पिता की मौत हो गई, किसी का सुहाग मिट गया, आप कह रहे हैं कि हो जाती है, हवा में हो जाती है। कैसे हो जाती है भाई, हो कैसे जाती है ये?
पूरी बात तो सुनिए, यह घटना एक्सीडेंट हुए पर यह देखिए हमारी सरकार ने जो भी दोषी थे, चाहे कितने प्रभावशाली लोग थे,
हाँ बताइए। अरे हुई कैसे घटना भाई? आपके पुलिस वाले घर में घुसकर किसी को मार रहे हैं, ये हुई कैसे घटना? एक आदमी जिसको कस्टडी में आपने रखा हुआ है उसकी डेथ हो जाती है, हुई कैसे घटना? आप बाद में जो जांच करानी कराते रहिए, जांच से क्या है? किसी का सुहाग मिट गया, किसी का बच्चा यतीम हो गया, किसी के पिता का एक और इकलौता पुत्र था वो खत्म हो गया, आप कह रहे हो गई घटना, जांच तो हो जाइए। आपकी बात कहाँ हो रही है? आपकी बात दरअसल गलत दिशा में जा रही है।
नहीं नहीं, ये हमारी पहली भारतीय जनता पार्टी की सरकार ही ऐसी है जिन्होंने अपना नेता हो चाहे कितने बड़ा अधिकारी हो, इस गलती की है तो उसको सजा दी है,
ठीक है, पहले आप आप कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी इकलौती ऐसी पार्टी है जिसने अगर गलती की है तो उसको सजा देने का प्रावधान आप रखते हैं।
सजा दी है हमने।
ठीक है, गलती आप करते हैं, मतलब आप बार बार गलतियां करते रहेंगे, इसी तरह से जारी रहेंगी गलतियों का जो सिलसिला है आपका।
जो भी अधिकारी हैं जो गलती करते हैं सजा दी है।
ठीक है, आपके अधिकारी इतने बेलगाम क्यों हैं?
नहीं, बेलगाम नहीं है।
आप कह रहे हैं कि गलतियां होती रहती है, वो अधिकारी जो है उनकी जांच होती है, बेलगाम क्यों है?
नहीं, किस सरकार में घटना
आपने उनको क्यों इतना फ्री हैंड दिया हुआ है कि वो किसी को भी ठोको नीति अपना रहे?
नहीं, फ्री हैंड बिल्कुल नहीं है। फ्री हैंड का है,
फ्री हैंड नहीं है तो फिर लोगों की जो डेथ्स हो रही है उसको लेकर आप पर दबाव बन रहा है।
दबाव नहीं बनना। हमने सब जेल में है, जितने भी दोषी हैं सब जेल में है।
सब जेल में, और जेल में ठोको सबको,
जो भी गलत काम करेगा।
बेगुनाह भी तो उसमें मारे जाते हैं, बेगुनाह भी मारे जाएंगे।
नहीं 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 नहीं, बेगुनाह क्यों मारे जाएंगे?
जब आप कह रहे हैं कि जांच चल रही है जेल में, आप कह रहे हैं कि जेल में ठोको, कैसे
नहीं नहीं, जिन्होंने गलतियां की हैं,
उनको आप ठोकेंगे? कानून व्यवस्था नहीं है, आपकी सरकार जो कानून से ऊपर हो चुकी है,
नहीं नहीं, कानून के तहत ही
कानून के दायरे में कहाँ है? आप कह रहे हैं कि ठोको नहीं थी, आप कैसे ठोकेंगे? वो तो कानून उनको सजा देगा। हाँ
कानूनी सजा दे रहा है, कानूनी सजा दे रहा है और जेल में है वो लोग जिन्होंने गलतियां की है।
ठीक है, चलिए, जेल में वो लोग जिन्होंने गलतियां की है, कार्यक्रम समापन के पहले अगर कोई आप में से कुछ बोलना चाहता हो तो बोल सकता है। जी बताइए।
सर मैं दीपक सक्सेना आम आदमी पार्टी से। केवल दो बातें जो सत्ता पक्ष से पूछना चाहता हूँ। अच्छे दिन आने वाले हैं, मोदी जी का ये वादा था, वो कब आने वाले हैं? और महंगाई अभी तक के जो समय में इन
तो इससे बढ़िया कौन से आएंगे?
जी क्या कह रहे हैं आप?
इससे अच्छे दिन और कौन से आएंगे? अब दो सौ रुपये जो है सरसों का तेल बिक रहा है, सौ रुपये पेट्रोल बिक रहा है, एक हज़ार रुपये का सिलेंडर।
ठीक है, ठीक है, तो अच्छे दिन जो है, हाँ
दूसरी बात, उनका जो कहना था कि अभी तक की जो सत्ता पक्ष आए।
चमत्कारी तस्वीर भी दिखाइएगा जहां योगी जी, योगी आदित्यनाथ जो मुख्यमंत्री हैं, वो लगातार कहते हैं कि पग पग पर, पग पग पर गौशाला बनाने का जो काम है उनकी सरकार में किया गया है। लेकिन ये तस्वीर हमारे कार्यक्रम के सामने जो लगातार तमाम इनके दावों की पोल खोल करती है। जी आप क्या कहना चाह रहे थे? जी एक मिनट,
मैं भाई साहब की बात, मैं, मेरा नाम सौरभ गुप्ता है।
नहीं, एक, एक सेकंड में आता हूँ आपके पास। आप इसको देखिए, आप खड़े मत होइए, खड़े मत होइए, बैठ जाइए। कुर्सी है, कुर्सी मत छोड़िए, कुर्सी का, कुर्सी का तो सारा खेल है। वो तस्वीर आप सामने देखिए, वो तस्वीर सामने देखिए, मैं कहूंगा वो तस्वीर दिखाइए जरा, वो तस्वीर देखिए। आप कह रहे हैं कि गौशालाएं पग पग पर गौशाला बनाने का जो काम है वो आपकी सरकार में किया गया, गौशालाओं का इतना अच्छा निर्माण कराया गया, गायों, गाय माता को लेकर आप लगातार तरह तरह की बातें करते हैं, लेकिन वो सामने देखिए गौ माता जो है वो पॉलिथीन खाती हुई नजर आ रही है।
यह गौ माता लावारिस नहीं है, गौशाला जो है लावारिस जितनी भी गायें हैं हम लोग गौशाला में करते हैं।
ठीक है, गायों को भी आपने बांट दिया है, माताओं को भी आपने बांट दिया है।
ये ना <coughs> गाय माता है या किसी की पालतू है जो छोड़ दी है उन्होंने, या किसी की पालतू है गाय तो छोड़ दिए, वो आ गए हैं।
ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, आपकी बात हो गई, ठीक है, आप क्या कुछ कह रहे थे आप? ठीक है, हाँ बताइए।
मेरा नाम सौरभ गुप्ता है, नगर अध्यक्ष युवा मोर्चा भाजपा।
हाँ सौरभ जी बताइए।
मैं बहुत देर से सुन रहा हूँ, आज सब लोग कह रहे हैं दो सौ रुपये तेल, एक सौ सत्तर रुपये आप किसी भी दुकान से ले तीस रुपये घटा, और योजनाएं चल रही हैं तेल को घटाने के लिए। एक एक मिनट, आप ये कह रहे हैं बहुत बलात्कार हो रहे हैं, बहुत लूट है। सपा के शासन में जिला पंचायत अध्यक्ष हमारे यहाँ अध्यक्ष जी थे जोगेंद्र सिंह यादव जी, उनने जितने कब्जे किए बीजेपी गवर्नमेंट ने वो सारी जगह मुक्त कराई हैं अभी, और बहुत मुक्त। और वो ये कहना है बीजे बागीपुर में जिला पंचायत सदस्य भाजपा का है, सपा का है, वहाँ प्रधान जो बना है वो अभी है, आप उसको बैठने दीजिए, सही तरह से काम करा। हाँ भाजपा का था, मगर अब जो है वो नया है, उसको आप टाइम दीजिए।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, वो कह रहे हैं कि टाइम दीजिए, ठीक है, ठीक है, टाइम दीजिए। तो इसी के साथ हाँ बिल्कुल बताइए
भाजपा सरकार ये कहती है कि हम बेरोजगारी मिटा रहे हैं, ठीक है, और पिछले 2020 में कोरोना के बाद भाजपा ने ये कहा कि बीस हजार लाख करोड़ का हम जो पैकेज दिया था आम के लिए एमएसएमई के माध्यम से, मैं डेढ़ साल से लड़ाई लड़ रहा हूँ कि पाँच लाख का मुझे लोन मिल जाए।
हाँ जल्दी जल्दी, पाँच पाँच दस सेकंड में। हाँ ठीक है, ठीक है, आप क्या कह रहे थे?
मैं सर जावेद खान, जिला अध्यक्ष आम आदमी पार्टी माइनॉरिटी विंग से हूँ। मेरा कहने का मतलब ये है, जिस तरीके से हमारी आम आदमी पार्टी दिल्ली में चल रही है बढ़िया, उस तरीके से यहाँ वादे करने वाली तो बहुत पार्टी हैं, यहाँ पर वादे कर देती हैं, वादे निभाने वाला कोई एक भी नहीं है।
आप निभाएंगे?
बिल्कुल निभाएंगे, तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे।
ठीक है, चलिए तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे, ठीक है। कार्यक्रम समापन, कार्यक्रम समय की कमी के कारण, समय की कमी के कारण, हाँ ठीक, नहीं नहीं बताइए।
मुंह मोड़ते हैं आप भी। मैं ये कह रहा हूँ, हमारी आम आदमी पार्टी एकदम सच्ची है, ईमानदार है, इसलिए उसको।
ठीक है, सच्ची है, ईमानदार है। फिर आप कहाँ कहाँ जा रहे हैं महाराज?
आप समापन कह रहे हैं ना।
समापन की बात कर रहा हूं, आप चुनाव से पहले ही कुर्सी छोड़ रहे हैं, चुनाव से पहले कुर्सी छोड़ रहे हैं आप, ठीक है। आखिरी आखिरी कमेंट रहेगा दस दस सेकंड में। देखिए एक मिनट, एक मिनट, आखिरी आखिरी कमेंट रहेगा दस दस सेकंड में। दस सेकंड में बताइएगा कि आपकी पार्टी जो है अगर सत्ता में आती है तो आप किन मुद्दों के साथ और क्या कुछ करने वाले हैं।
देखिए, हमारे पास तो सारे मुद्दे ही मुद्दे हैं, क्योंकि उन्होंने पूरे देश को तबाह, प्रदेश को तबाह किया हुआ है। इनकी तो बेशर्मी है, ये किस मुंह से चुनाव में जाएंगे वोट मांगने? क्या हम आएंगे अच्छे दिन लाएंगे कि बहुत हुई महंगाई की मार, वो वायदे कहाँ गए, वो कहाँ गए सारे वायदे? तो ये लोग तो झूठे हैं, सारे मुद्दे पब्लिक हमें ही देख रही है।
ठीक है, पब्लिक के लिए आपके पास क्या है?
पब्लिक के लिए कि जो कि महंगाई से लगे के बिजली वगैरह और भी जितने भी मुद्दे हैं, सामाजिक जितने भी मुद्दे हो, होंगे पब्लिक के, वो सारे लेके आएंगे।
ठीक है, आप सारे लेके आएंगे। आम आदमी पार्टी दस सेकंड में क्लियर करेगा, पब्लिक के लिए क्या है?
पब्लिक के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, चिकित्सा, महिला सुरक्षा, ये वादे नहीं है, ये हमने करके दिखाया है।
ठीक है, ठीक है, आप आपके पास क्या कुछ है?
तो इसी मुद्दे के साथ करके दिखाएंगे और आम आदमी पार्टी ही विकल्प रहेगी।
ठीक है, आम आदमी पार्टी सबसे बड़ा विकल्प बनकर निकलकर सामने आएगी। ठीक है, आपके पास क्या है?
हमारे सबसे बड़े तो हैं किसानों के हैं, किसानों के लिए हमारे नेता लड़ते हुए हैं, किसानों के लिए लड़ेंगे। कर्ज माफी है किसानों की, छात्रों की लड़ाई है, छात्रों की शिक्षा की पढ़ाई है, सब है, स्वास्थ्य सेवा फ्री।
स्वास्थ्य, छात्र और किसान। ठीक है, आपके पास क्या कुछ है समाजवादी पार्टी के पास?
सबसे पहले तो सामाजिक भाईचारा, युवा, बेरोजगारी, किसान, महिला और जो भी विकास के लिए योजनाएं पहले रहीं वो दोबारा से और दुगनी गति से कैसे बढ़े, ये समाजवादी पार्टी का मुख्य है।
ठीक है, आप सर्व समाज के लिए काम करेंगे। ठीक है, आप ये बताइए इस विधानसभा के लिए प्रसपा के पास क्या कुछ है उसके पिटारे में?
प्रसपा जो आएगी, प्रसपा तो प्रसपा जो है गरीबी अमीरी सब दूर करेगी, और जो गरीबी दूर करेगी, अमीरों को जो उल्टे सीधे काम करते हैं बराबर करेंगे, और जो बुरे दिन हैं वो दिन अच्छे आएंगे।
गरीबी दूर करेगी, अमीरी भी दूर कर देगी। ठीक है, गरीब अमीर के बीच का जो एक बड़ा गैप है, दरअसल आप वो कहना चाह रहे हो जो गैप है उसको कम करने का काम करेंगे। तो ऐसे में सबसे बातचीत हो गई। आखिरी में जो सत्ता में आसीना बार बार कुर्सी छोड़ के भागने की कोशिश कर रहे थे, सपा के साथ ही आपकी कुर्सी पर नजर टिकाए बैठे थे कि आप दो कदम और आगे बढ़े और पट्ट सीना यहाँ पर आकर बैठ जाए। ठीक है, आप ये बताइए कि सत्ता में वापसी अगर करते हैं तो वो क्या काम है जो आपको लगता हो कि इस बार रह गया और हमको करवाना है?
सबका काम, सबका विश्वास
सबका काम सबका विश्वास,
और प्रदेश, ये हमारी सरकार आती है, ये हमारी सरकार।
साथ आपने दूर कर दिया, आप साथ भूल गए, साथ का जो झुंझुना था वो दरअसल भूल गए। तो ऐसे में ये धरती जो कि एटा सदर की धरती थी, यहां से हमारा कार्यक्रम था। नेताओं ने बड़ी खूबसूरती के साथ जवाब दिया। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया शामिल होने के लिए। एक बार जोरदार तालियां हो जाए नेताओं के लिए, और साथ ही साथ जनता जो हमारे साथ मौजूद थी उसका भी बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो एटा की धरती से हमने ये जानने की कोशिश की कि समस्याओं पर समाधान की क्या दृष्टि थी। तो एटा से हमारा एक कार्यक्रम था जहां पर हमने चीजों को समझने की बेहतरी से कोशिश की। इसी के साथ हम एक और चीज कहना चाहेंगे कि आगे जो हमारी ये चुनावी यात्रा है परस्पर इसी तरीके से जारी रहेगी। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। एक मुख्य चीज बताइएगा जिसको लेकर आपको फख्र होता हो कि यार ये चीज हमारी सरकार ने जो की ये कोई नहीं कर पाया।
जितना काम समाजवादी पार्टी सरकार में हुआ वो रिकॉर्ड है।
कि सरकार में रोजगार मुकम्मल था पूरा पूर्ण रूप से।
हमारे जाने का क्राइटेरिया शिक्षा, स्वास्थ्य, दिल्ली मॉडल।
सवेरा तो फिर बहुत जल्दी रात भी आ जाएगी क्योंकि बहुत लेट कर दिया सवेरा होते होते। प्रभु,
ये मुद्दे कोई नहीं उठा रहा, क्योंकि सपा, बसपा और अन्य जो पार्टियां हैं ये सीबीआई के डर के मारे बिल्कुल बिल में घुस चुकी हैं अपने।
असली समाजवादी और नकली समाजवादी पर थोड़ा क्लियर करिए। क्या कहती है कि आप छोटा दल है, कभी भी उनके साथ आए तो उनके दरवाजे खुले हैं। युवा कह रहे हैं बेरोजगारी चरम पर, गृहिणियां कह रही है कि सिलेंडर कैसे भरवाएं। एक युवा जो स्कूल पढ़ने जा रहा है वो कह रहा है कि गाड़ी में तेल कैसे डलवाएं। जनता खुश है, बेरोजगारी से खुश है, महंगाई से खुश है, त्राही त्राही जो कोरोना के वक्त हुई उससे जनता खुश है।
सरकारी जो हॉस्पिटल हैं ये सुधार है ओनली के नाम बदले जा रहे हैं उनके। अगर पेट में दर्द आज हो रहा है तो अल्ट्रासाउंड के लिए वेटिंग करनी पड़ रही है आठ आठ दिन के लिए।
आज़ादी से पहले, आज़ादी से पहले जिन आप बोलने दोगे तब तो क्लियर करूंगा।
जिन्ना इस देश के नायक हैं। आप मुझे ये क्लियर करिए, जिन्ना इस देश के नायक हैं।
इससे अच्छे दिन और कौन से आएंगे? अब दो सौ रुपये जो सरसों का तेल बिक रहा है, सौ रुपये पेट्रोल बिक रहा है, एक हज़ार रुपये का सिलेंडर।
वो लगातार कहते हैं कि पग पग पर, पग पग पर गौशाला बनाने का जो काम है उनकी सरकार में किया गया है, लेकिन ये तस्वीर हमारे कार्यक्रम के सामने जो लगातार तमाम इनके दावों की पोल खोल करती है।